अंतर्वैयक्तिक क्षमता और संप्रेषण कौशल से अमूमन वही प्रश्न बार बार आते हैं। थोड़ा सा आपके अंदर अगर समझने की, सोचने की क्षमता है तो ये प्रश्न बड़ी आसानी से हल हो जाते हैं। मतलब तीस पैंतीस आएँगे तो इसमें से आसानी से आप पच्चीस प्रश्न कर लोगे, ये तय है। एक वीडियो कल हमने पाँच प्रश्नों वाला दिया माध्यमाधिका बहुलक का, उससे पाँच प्रश्न आपके चार से पाँच प्रश्न फिक्स हो जाएँगे। वो वीडियो देख लीजिएगा, CSAT का प्लेलिस्ट बना दिया है, उसी में सारे CSAT के वीडियो आएँगे। हिंदी व्याकरण का एक ही वीडियो देंगे, आप लोगों के पास पहले से होगा, एक बार फिर से अपलोड कर देंगे तो उसको देख लेंगे तो 20 में से 20 प्रश्न आपके सही हो जाएँगे। तो 20 प्रश्न वो यहाँ 25 प्रश्न हो जाएँगे और आपका जो है रीजनिंग थोड़ा बहुत हो जाएगा, ठीक है। पाँच प्रश्न माध्यमाधिका बहुलक के चार से पाँच ईजिली आप पास हो जाओगे। बाकी अन्य प्रश्न में इंग्लिश वगैरह के आते हैं, active passive direct indirect passage पे प्रश्न आता है, वो ईजिली आप टैकल कर सकते हो। बड़े आसान, बहुत आसान होता है CSAT क्वालिफाई करना, कोई मिला के बात यह है। लेकिन अगर गलती करेंगे वन थर्ड में तब फिर अच्छा करके भी आपका बुरा हो जाएगा, इसलिए ध्यान दे करके चलिए इस पूरे अभी तक के जितने प्रश्न पूछे गए हैं सॉल्व कर लेते हैं। संप्रेषण प्रक्रिया में संदेश रूपांतरण की सफलता की जांच की जा सकती है किसके द्वारा? प्रतिपुष्टि के द्वारा, कि संदेश रूपांतरण हुआ कि नहीं। हमने कोई बात कही और उसने प्रतिपुष्टि कर दी, हाँ मेरे तक पहुंची, तो ये संदेश रूपांतरण की सफलता कही जाएगी। ऐसा नहीं कि हमने संदेश दे दिया उस तक पहुंचा ही नहीं, और पहुंचा भी तो उसने देखा नहीं, देखा नहीं तो समझा नहीं, तो प्रतिपुष्टि जब तक नहीं होगी तब तक रूपांतरण की सफलता की जांच नहीं होगी, ठीक है। तो ये जो है संप्रेषण प्रक्रिया में संदेश, थोड़ा समझेंगे इन सब चीज़ों को ना, समझ विकसित करिए। कुल मिलाकर बात यह है, संप्रेषण प्रक्रिया में संदेश रूपांतरण की सफलता की जांच संदेश प्राप्तकर्ता के प्रतिपुष्टि द्वारा जांच की जाती है। संचारक मतलब जो संदेश देता है, क्या देगा? संदेश देगा। ये देखिए एक वो है, क्या कहते हैं, क्रम है। तो संदेश किसी माध्यम से दिया जाएगा, वो माध्यम कोई कूट संकेतन के द्वारा अपनी बात पहुंचाएगा। संकेत वाचन, संकेत को कहा जाना कूट संकेतन के द्वारा। प्राप्त, अगर कूट संकेतन नहीं है तो कोई बात नहीं, लेकिन एक प्रक्रिया जो है उसमें कूट संकेतन माध्यम के बाद आता है। उसके बाद प्रापक जो प्राप्त करता है उसके पास आएगा, और प्राप्तकर्ता जब प्राप्त हो जाएगा उसको समझकर उसकी प्रतिपुष्टि करेगा। तो ये होता है पूरा। इस फिगर को आप याद रखेंगे, एक बार पूछा भी है, प्रेषक और अभिग्राही के बीच क्या चीज़ है जो डिस्टर्बेंस का काम करती है, ठीक है, जो संप्रेषण प्रक्रिया को कंप्लीट होने में बाधा पहुंचाती है, तो क्या है? शोर है, ऊपर शोर है। और क्या सफलता का द्योतक होता है? फीडबैक, प्रतिपुष्टि, ठीक है, अभिग्राही और प्रेषक के बीच। पार विभागीय समितियां रूप हैं किसका? पार्श्विक संप्रेषण का। किसका? पार विभागीय समितियां रूप हैं। जैसे एक जिले का डीएम है दूसरे जिले के डीएम से, संपर्क कर रहा है, तो इसको क्या कहेंगे? पार्श्विक संप्रेषण कहेंगे। मतलब अपने समकक्ष, जैसे मान लीजिए वित्त विभाग है, गृह विभाग है, दो विभाग हैं, दो मंत्रालय हैं, वो आपस में जब संचार करते हैं, संप्रेषण करते हैं, इसको क्या कहेंगे? पार्श्विक संप्रेषण कहेंगे। तो पार विभागीय समितियां किसका रूप होती हैं? पार्श्विक संप्रेषण का रूप होती है। निम्नलिखित में से कौन सा शोर से संबंधित संप्रेषण में बाधा नहीं है? हमने अभी अब आपको बताया था कि शोर किस तरह से बाधा उत्पन्न करती है, तो कौन सा शोर संबंधी बाधा इनमें से नहीं है? तो द्विक आद्य प्रारूप इसमें बाधा नहीं, बाकी सभी प्रत्यक्ष ज्ञानात्मक समस्याएं, मतलब अगर समझने में समझाने में अगर नॉलेज संबंधी त्रुटि है, सूचना अधिभार मतलब हमने कोई सूचना दे दिया और उसका भार सौंप दिया भैया कि वो समझे और उसका काम जाने, मतलब किसी अन्य किसी हम हिब्रू भाषा में दे दिया, अब उसको हिंदी आती है, हिंदी के अलावा कुछ आता नहीं है, लेकिन हमारी सोच के आधार पे हमने उस पर भार सौंप दिया है, सूचना अधिभार सौंप दिया है कि वो सूचना अपना जो है समझे और उस पर कार्रवाई करे। ये भी एक बाधा पहुंचाती है। सांस्कृतिक विभिन्नताएं एक दूसरे की, हम हिंदी जानते हैं, दूसरा तमिल जानता है, तो ये विभिन्नताएं भी बाधा पहुंचाती हैं, ठीक है। द्विक आद्य प्रारूप इसमें बाधा में नहीं आता है। निम्नलिखित में से कौन सा संप्रेषण में पराभाषी संकेत है? तो पराभाषी मतलब जो भाषा के थ्रू, जो मुख से निकले, पराभाषी संकेतक। तो इनमें कौन है? हाव भाव तो है नहीं, अंग विन्यास भी नहीं है, मुखाकृति अभिव्यक्ति नहीं। देखिए कितना सिंपल सिंपल प्रश्न आता है। थोड़ा सा आप अगर ध्यान देंगे इन चारों ऑप्शंस में भी ना, तो आपको एक अलग ऑप्शन नजर आएगा, स्वर संबंधी क्षेपण, ठीक है। तो स्वर जब निकालेंगे तो मुख का प्रयोग होगा ही होगा, तो सी वाला पराभाषी संकेत है। किस प्रकार के संप्रेषण नेटवर्क में समूह के नेता के उद्भव की संभावना होती है लेकिन सदस्यों की तुष्टि निम्नतर होती है? ये चक्र प्रकार का संप्रेषण है। चक्र प्रकार में क्या होता है कि कोई व्यक्ति यहाँ पे संप्रेषण की बात, कोई बात शुरू कर रहा है, कोई सूचना दे रहा है मान लीजिए, अब यहाँ से बगल वाला है, इस तक सूचना गई, इसने उस सूचना को या उसी रूप में ग्रहण किया या किसी और रूप में इसने बगल वाले को सूचना दी। अब यहाँ प्रतिपुष्टि प्रभावित हो रही कि नहीं, फिर ये बगल वाले को देगा, फिर ये बगल वाले को देगा, फिर ये बगल वाले को देगा, फिर ये नेता को देगा, फिर नेता कहेगा अरे भाई, नेता को सारी बात मालूम रहेगी, इसने इसको क्या कहा और इसने इसको क्या कहा। तब जब इसके फायदे वाली बात रहेगी तो स्वीकार कर लेगा, हाँ ठीक है यही मैंने कहा था। नुकसान वाली बात रहेगी तो कहेगा क्या भाई हमने तो ये नहीं कहा था, तुमने क्या पहुंचा दिया ये, तो फिर इस बात को स्पष्ट करेगा। तो नेता के उभरने की संभावना चक्र वाले संप्रेषण में ज़्यादा रहे, रहेगी, क्योंकि वो पॉजिटिव और निगेटिव दोनों बातों को ग्रहण कर रहा है और दोनों बातों को समझ रहा है, लेकिन बाकी सब समझ नहीं रहे हैं। उनको लग रहा है कि यही नेतवा जो है दिया है वही हमको तक पहुंच रहा है, इसके बाद जो है आगे बढ़ाते रहते हैं वो सब। तो इस तरह से अनुयायी की तरह हो जाते हैं और ये नेता जो है, नेता उभरता चला जाता है। और ये अनुयायी जो है कभी-कभी झूठ बातों का भी सही समझ करके उसी पर, जैसे मुफ्त पंद्रह लाख, ये सारी चीज़ें जो हैं इसी के अंतर्गत आती हैं कि वो बात किस प्रकार पहुंचनी चाहिए दूसरे प्रकार से पहुंच जाती है। नेता ने क्या कहा है, क्यों कहा है, ये बात कोई समझ नहीं पाता है, है ना। तो ये चक्र चक्र प्रकार का संप्रेषण होता है। देखिए किताबी भाषा में जाएंगे तो समझ नहीं पाएंगे, थोड़ा सा व्यवहारिक मैं समझा रहा हूँ, इन सब चीज़ों को समझिए, थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे, आराम से ये प्रश्न हो जाते हैं। ये आपके लिए वरदान होता है कि इन सब प्रश्नों को थोड़ा सॉल्व कर लेंगे तो ईजिली आप आ, पास हो जाएंगे। निम्नलिखित में से भार नहीं लेना है किसी प्रकार का। निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्ध्वमुखी संप्रेषण में संगठनात्मक मौन का एक उदाहरण है? अब ये देखिए बहुत साधारण सी बात है, संगठनात्मक मौन या कर्मचारी मौन। कभी-कभी क्या होता है, कर्मचारी कोई बात जानता रहता है संगठन के बारे में, लेकिन चूंकि उसके और जो उसका प्रबंधक है, नियोक्ता है, उसके बीच कुछ दूरी होती है, या फिर वो नहीं चाहता कि इस बात को, इसको बताना चाहिए, इससे मेरा कोई फ़ायदा है नहीं, क्यों बताऊं मैं इनको, ठीक है। तो जानबूझकर या अनजाने में भी कभी-कभी कुछ बातों को वो नेग्लेक्ट कर देता है जो प्रबंधन के लिए, जो संगठन के लिए बहुत ज़रूरी होती हैं, या फिर फिल्टर करके दे देता है। यही बात यहाँ पर है, फिल्टरिंग, निस्पंदन, फिल्टर करके दे देता है। जितनी ज़रूरी बात जो उसको लगता है कि हाँ ये आ, मुझे बतानी चाहिए उतना बता देता है, और हो सकता है कि उस ढंग से न बताए जिस ढंग से उसने ग्रहण की, हो सकता है उसको लगे कि हमारा अधिकारी बुरा मान जाएगा तो मुझे नौकरी से निकाल देगा। तो ये सब जो है संगठनात्मक मौन का एक उदाहरण है। ऊर्ध्वमुखी संप्रेषण में ऐसा कब होता है? जब कर्मचारी अपने अधिकारी से कोई संप्रेषण करता है तब ये समस्या आती है। तो ये सी वाला राइट आंसर होगा। संगठनात्मक संप्रेषण में निम्नलिखित में से कौन सा अंतर्वैयक्तिक अवरोध नहीं है? संगठनात्मक संप्रेषण में कौन सा, अब आप लोग थोड़ा सोच विचार कर जवाब दीजिए, बड़ा आसान सा प्रश्न है। ये जो प्रजाति केंद्रितता है एक मानव व्यवहार है, एक प्रकार का मानव व्यवहार है। हर किसी की भावना लगभग होती है अपने धर्म को, अपनी जाति को, अपनी प्रजाति को श्रेष्ठ मानने की। ये संगठन के संप्रेषण में अमूमन अपवादिक रूप से बाधा डाल सकती है, लेकिन अमूमन कोई बाधा डालती है नहीं। बाकी जो हैं अर्थात्मकता, अनुग्रहण और छवि प्रबंधन, ये सभी जो हैं जरूर अंतर्वैयक्तिक अवरोध हैं। बाकी प्रजाति केंद्रितता अंतर्वैयक्तिक अवरोध नहीं है। ये संगठन में अंतर्वैयक्तिकता में कोई भी एक दूसरे से अंतःक्रिया में भी कोई भी किसी भी प्रकार का बाधा नहीं डालती है।
संप्रेषण निष्कपटता का उच्चतम अंश पाया जाता है। मतलब आपने कोई सूचना दी, आप चाहते हैं उस सूचना को स्पष्टतः देना, उसको मेटा संप्रेषण कहते हैं। इसके इसके लिए क्या करते हैं, सूचना के साथ साथ आप उसमें नोट और पारिभाषिक शब्दावली, कि उसमें अगर कुछ कठिन शब्द है तो उसका आप अर्थ भी बता देते हो, इसको मेटा संप्रेषण कहते हैं। संप्रेषण के साथ द्वितीयक संप्रेषण भी आप साथ साथ करते हो, इसको मेटा संप्रेषण कहते हैं। और इसमें निष्कपटता, संप्रेषण संबंधी निष्कपटता का उच्चतम अंश पाया जाता है। मतलब आप स्पष्टतया वो जानकारी उन्हें देना चाहते हो, साथ साथ संलग्नक भी लगा देते हो कि हाँ ये जो मैंने जानकारी दी है इसको आप इस तरीके से इस डॉक्यूमेंट को देख करके समझ सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा व्यवहार सहकर्मियों के शाब्दिक अपशब्द को तितर बितर करने में सर्वाधिक उपयुक्त है? थोड़ा सा आप लोग, मैंने कहा समझ आप अगर डेवलप करेंगे तो ईजिली प्रश्न के उत्तर तक पहुँच जाएँगे। अब शाब्दिक अपशब्द को तितर बितर करने में सर्वाधिक उपयुक्त कौन सा है? इसमें रक्षात्मक हो जाना, ये तो बिल्कुल गलत है, रक्षात्मक हो नहीं, ये प्रबंधक के लिए सवाल है, ध्यान रखिएगा। ये आप प्रबंधन में प्रबंधन कर रहे हो, आपके लिए सवाल है, प्रशासनिक अधिकारी के लिए सवाल है कि अगर मान लीजिए आपके सहकर्मी हैं और शाब्दिक अपशब्द का प्रयोग कर रहे हैं और आपके सामने आते हैं विवाद लेकर के, तो आप रक्षात्मक हो जाएँगे, अर्थात ठीक है तुम्हारी सुन रहे हैं, तुम्हारी भी सुन ले रहे हैं और ठीक रक्षात्मक व्यवहार कर रहे हैं, है ना, उसमें कोई प्रतिक्रिया नहीं दे रहे हैं और कुल मिलाकर के समझौता कराना चाह रहे हैं, ठीक। फिर बाद में वही चीज़ होगी, वाद विवाद में पढ़ना। अब वाद विवाद में पढ़ रहे हैं मतलब उससे उसकी जड़ खो कि कहाँ से ये शुरुआत हुई, तुम कहाँ से ये बात की है, तो इसमें क्या कर रहे हैं आप, नेगलेक्ट कर रहे हैं जो उन्होंने शाब्दिक अपशब्द कहे हैं। तीसरा क्या, हानिकारक भाषा को स्वीकार करने से इनकार। इसका सीधा सा सीधा अर्थ है शाब्दिक अपशब्द से, सीधा अर्थ, इसका सीधा संबंध है यहाँ से, तो सी वाला राइट आंसर हो जाएगा। आक्रामक देह भाषा बनाए रखना, डांट कर भगा देना, ये सब चीज़ें उस चीज़ को और ज़्यादा बढ़ावा देंगी, कम नहीं करेंगी। और आप जब स्वीकार करने से इनकार करेंगे हानिकारक भाषा से, तो जिसकी गलती रहेगी वो भी और जिसकी गलती नहीं रहेगी वो भी, दोनों ही लोग फिर ये मामला लेकर के शाब्दिक अपशब्द जैसी कोई बात आपके सामने या प्रबंधन में नहीं करेंगे। आप साफ-साफ कह दोगे कि इस तरह के अपशब्द प्रबंधन में स्वीकार नहीं किए जाएंगे, तो उसके बाद ये तितर-बितर हो जाएंगे, शाब्दिक अपशब्द वाली जितनी भी चीज़ें रहेंगी। सामीप्य प्रोक्सेमिक्स संबंधित है। अब यहाँ पे सामीप्य प्रोक्सेमिक्स संबंधित है तटस्थ संप्रेषण से, एक दिशोन्मुख संप्रेषण से, शाब्दिक संप्रेषण से, अशाब्दिक संप्रेषण। तो सामीप्य, थोड़ा सा दिमाग पर जोर डालिएगा, जो सामीप्य है, जो समीप के लोग रहते हैं, जो दूरी से संबंधित जो संप्रेषण होते हैं, मतलब अगर दुश्मनी है तो संप्रेषण न के बराबर होगा दोनों के बीच, या फिर बहुत औपचारिक, बहुत अच्छे संबंध नहीं है तो अत्यंत ही औपचारिक संप्रेषण होगा। बहुत अच्छे संबंध हैं तो इशारों से ही बात हो जाएगी। तो सामीप्य संबंधित है अशाब्दिक संप्रेषण से, इसमें शब्दों की जरूरत नहीं होती है। ये पता लगाया जा सकता है कि इनके बीच किस तरह का संप्रेषण होगा, मतलब संप्रेषण के ढंग की ये बात करता है, किस किस ढंग का संप्रेषण इन दोनों के मध्य, दो व्यक्तियों के मध्य हो रहा है। ये सामीप्य है, अशाब्दिक संप्रेषण संबंधित है। डी वाला राइट आंसर है। माध्यम बाद में चाहे जो हो, संप्रेषण का संकेत हो सकते हैं, बातचीत हो, सब कुछ भी हो सकता है, लेकिन ये एक प्रकार का अशाब्दिक संप्रेषण संबंधित है। सामीप्य प्रकार है एक प्रकार का, प्रोसेमिस जिसको कहते हैं, फिजिकल डिस्टेंस, इसका अध्ययन करता है। इसके अलावा भी अन्य अशाब्दिक संचार हैं, काइनेसिक्स, मुखाभिव्यक्ति, पराभाषा, ये सभी। ये तो लगभग हर बार प्रश्न आता है। प्रभावी अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण का मुख्य तत्व क्या है? सक्रिय श्रवण, सही से सुनेंगे तभी उसको प्रतिक्रिया सही ढंग समझ पाएंगे और प्रतिक्रिया कर पाएंगे, संपुष्टि कर पाएंगे। तो सी वाला राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा संगठनात्मक पारिस्थितिकी से संबंधित है? संगठन की पारिस्थितिकी में कौन सा इसमें आता है? तो पार्श्विक संप्रेषण एक प्रकार का संगठनात्मक पारिस्थितिकी है। पार्श्विक संप्रेषण इसलिए है संगठनात्मक पारिस्थितिकी से संबंधित कि इसी पर सब कुछ निर्भर करता है। मान लीजिए जंगल में दो शेर हैं और दोनों शेरों के मध्य अगर नहीं बन रही है, दोनों दुश्मन है, तो पूरा जंगल फिर ये जो है कहेगा आज तुमने चार का शिकार किया है, आज मैं पाँच का शिकार करूंगा, आज तुमने दस का शिकार किया, मैं पूरा जंगल ही खा जाऊंगा। तो इस तरीके से पूरा संगठन ही विध्वंस हो जाएगा। ठीक इसी तरह संगठन में भी होता है, एक अगर आ, कोई संगठन है उसमें दो प्रबंधक हैं और दोनों के मध्य नहीं बन रही है तो पूरा संगठन में विनाश हो जाएगा। इसी तरह कर्मचारी हैं, समान स्तर के कर्मचारी जो हैं उनके अंदर नहीं बन रही है तो ये सोचेगा ये नहीं काम कर रहा है तो मैं क्यों करूं, ये नहीं काम कर रहा है तो मैं क्यों करूं। इस तरह से ये जो पारिस्थितिकी है उसका पूरा पूरी तरह से विनष्ट होने के कगार पर पहुंच जाएगी और संगठन इस तरह से फेल्योर हो जाएगा। तो पार्श्विक संप्रेषण सी वाला राइट आंसर होगा। पार्श्विक संप्रेषण संगठनात्मक पारिस्थितिकी से संबंधित है। जब संगठन या पद सोपान क्रम में समान स्तरीय कार्मिक आपस में संचार करते हैं तो यह पार्श्व या समस्तरीय या क्षैतिजिक संचार कहलाता है। संगठन में समन्वय बनाए रखने तथा परस्पर निकटता स्थापित करने में समस्तरीय संचार महत्वपूर्ण सिद्ध होता है। बाकी सब चीज़ें तो औपचारिक चीज़ें हैं। केंद्र के संप्रेषण मतलब एक नियोक्ता है और वो जो है संप्रेषण कर रहा है, बाकी सब सुन रहे हैं। ऊर्ध्वगामी मतलब ऊपर, नीचे से ऊपर की तरफ, नीचे का कर्मचारी ऊपर की तरफ संप्रेषण कर रहा है। अधोगामी मतलब ऊपर से नीचे की तरफ संप्रेषण हो रहा है। तो ये सभी संगठन की विशेषताएँ हैं, लेकिन पार्श्विक संप्रेषण संप्रेषण की पारिस्थितिकी में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, ठीक है। निर्णय क्षमता एवं समस्या समाधान किसके निराकरण में परिभाषा की प्रमुख उपयोगिता है? तो अगर कोई संदिग्ध कोई चीज़ है तो परिभाषा अगर कर देंगे, उसकी परिभाषित कर देंगे तो वो सॉल्व हो जाएगी, सीधी सी बात है। व्याकरण की ज़रूरत नहीं है, तार्किक आकार की ज़रूरत नहीं है, तो अर्थ अर्थ की ज़रूरत है। यहाँ पे संदिग्धता को दूर करने के लिए परिभाषा की महत्वपूर्ण उपयोगिता रहती है। अगर आप कोई भाषा बोल रहे हैं तो आपको व्याकरण जाने की ज़रूरत नहीं, भाषा बोल रहे हैं तो बोल रहे हैं, लेकिन संदिग्धता है तो उस भाषा को जो आप बोल रहे हैं, जो बोलना चाह रहे हैं, उसका परिभाषीकरण अगर कर देते हैं तो संदिग्धता दूर हो जाएगी। सूची फर्स्ट सूची सेकंड को सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। अब यहाँ पे आपको बहुत आसान ये प्रश्न था और इसी तरह के प्रश्न आते हैं, आप लोग देख कर डर जाते हो, पता नहीं क्यों। यहाँ पे साधारण शब्द, साधारण वाक्य क्या होते हैं, निषेधात्मक वाक्य क्या होते हैं, ये आपको मालूम है। सर्वव्यापी का क्या मतलब होता है, अंशव्यापी का क्या मतलब होता है। सर्वव्यापी मतलब जो सबके साथ लागू हो, अंशव्यापी मतलब जो कुछ के साथ लागू हो। अब यहाँ पे आप दोनों चीज़ों को लागू कर दिए। सभी मनुष्य मरणशील है, बिल्कुल सत्य है, सर्वव्यापी है, इस संसार में जो आया है उसको जाना ही है। तो सभी मनुष्य मरणशील है, सर्वव्यापी और मरणशील है, ये सकारात्मक वाक्य है, इसमें नहीं का कहीं प्रयोग नहीं है। तो क्या हो जाएगा, सर्वभाव सर्वव्यापी सकारात्मक हो जाएगा, एक का थ्री हो जाएगा। कोई मनुष्य पूर्ण नहीं है, बिल्कुल सही है, कोई भी मनुष्य पूर्ण नहीं है, पूर्ण केवल परब्रह्म रहता है, तो परमात्मा रहता है पूर्ण, तो ये भी सर्वव्यापी है, लेकिन ये है निषेधात्मक, नहीं का शब्द यहाँ पर लगा हुआ है, तो सर्वव्यापी निषेधात्मक हो जाएगा, बी का वन हो जाएगा। कुछ विद्यार्थी बुद्धिमान है तो अंश अंशव्यापी कुछ के बारे में बात कर रहा है और बुद्धिमान है तो सकारात्मक बात है, यहाँ नहीं का कोई चर्चा नहीं है, तो क्या हो जाएगा, अंशव्यापी सकारात्मक, अर्थात ये चार वाला हो जाएगा सी का। और कुछ किसान धनी नहीं है, ये निषेध निषेधात्मक है और कुछ की बात कर रहा है तो अंशव्यापी हो गया, तो अंशव्यापी निषेधात्मक दूसरा वाला राइट आंसर हो जाएगा इसका वाला। तो ये जो है डी वाला राइट आंसर तीन एक चार दो, तीन एक चार दो हो जाएगा। ओके, किसी वैध मानक आकार का बहुत ही आसान सा प्रश्न रहता है इन सब का, थोड़ा सा दिमाग पे जोर डालेंगे, 40-45 प्रश्न आते हैं, इजीली करके चले आएंगे। किसी वैध मानक आकार का निरपेक्ष न्याय वाक्य निष्कर्ष विशिष्ट हो एवं दोनों आधार वाक्य सर्वव्यापी हों तो उसमें तर्कदोष निहित होगा। इसको बड़ी आसानी से मैं आपको समझा सकता हूँ। बहुत अच्छा उदाहरण केनी महोदय ने दिया है कि जो सत्ता है, सर्वोच्च सत्ता जिसको कहते हैं, उसने जीवन बनाया है। क्या बनाया है? जीवन बनाया है। और जीवन को दो भागों में बांटा जा सकता है, जन्म और मृत्यु। ये दोनों आधार ही सर्वव्यापी हैं। जीवन जन्म भी होता है और मृत्यु भी होता है, और दोनों सर्वव्यापी हैं। इनसे संबंधित कोई भी त्रुटि, जन्म होगा तो कहेंगे सत्ता, जो भी कुछ किया भगवान ने, ऊपर, ऊपरी सत्ता ने किया, मृत्यु होगा तो दोष भी देंगे उसी सत्ता को। तो यहाँ सत्ता संबंधी दोष हो जाता है, बाकी सारे दोष जो है जो बीच के होते हैं उसका कोई भी महत्व नहीं रह जाता है। तो ये सत्ता संबंधी दोष होता है। बी वाला राइट आंसर है। अगर नहीं समझ में आए तो रट लीजिएगा, बहुत ज़्यादा आपको दिमाग लगाने के एमबीए करने की जरूरत नहीं यहाँ पर है। हाँ, अगर कभी-कभी हिंदी भाषा ना समझ में आए तो आपको इंग्लिश वाले भाग में चले जाना है। बहुत ईजिली, बहुत ईजी वर्ड्स दिए रहते हैं उसमें, ईजी वाक्य दिया रहता है, उस वो आपको समझ में आ जाएगा अच्छे से। किसी समस्या की स्थिति में पूर्व में सामना की गई समस्या से समानता के आधार पर निर्णय की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? अब पहले आपने किसी को कहीं नेता थे और वहाँ पर मान लीजिए प्रबंधन में किसी पद पर थे और कोई निर्णय आपने किया था किसी समस्या के संदर्भ में, तो उस समस्या से संबंधित जितने भी टर्म्स कंडीशंस थे, जितने भी बातें आई थी सामने और किस तरह से निर्णय लिया था, ये आपका स्वतः शोध था। और किस तरह का स्वतः शोध में आएगा, प्रतिनिधित्ता का स्वशोध इसको कहा जाएगा। उसी को आधार बनाकर आप उसी के समान कोई समस्या आती है तो उसमें जब निर्णय लेते हैं तो इसको प्रतिनिधित्ता का स्वशोध कहते हैं। ठीक है, उसी को आधार बनाकर, उसी समस्या को समाधान करने के तरीके को जब आधार बनाकर दूसरी समस्या का समाधान करते हैं तो बी वाला राइट आंसर इसका प्रतिनिधित्ता का स्वशोध इसको कहते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा समस्या समाधान में कभी-कभी बाधा उत्पन्न करता है? तो एक पूर्वाग्रह आप पहले सुने होंगे, कई बार नाम सुने होंगे, पूर्वाग्रह। किसी विषय के बारे में आपके अंदर कोई वृत्ति पहले से बनी हुई है, किसी जात किसी धर्म है, ये तो ऐसा ही है, ठीक है, ये लोग ऐसा ही होते हैं, तब फिर ये चीज़ जो है समस्या के समाधान में बाधा उत्पन्न करेगी। तो मानसिक विन्यास जो है ये किससे रिलेटेड होता है? पूर्वाग्रह से, है ना। पहले से ही कोई अवृत्ति आपके अंदर डेवलप हो जाती है किसी चीज़ के, किसी विचार के संदर्भ में, किसी वस्तु के संदर्भ में, तो ये समस्या उत्पन्न करती है। बी वाला राइट आंसर है। निम्नलिखित निर्णायक निर्णयन शैली में से किसमें लंबा समय लगता है? तो विश्लेषणात्मक में लंबा समय लगता है, ठीक है। तो विश्लेषणात्मक शैली दोस्तों एक वैज्ञानिक शैली है, और वैज्ञानिक शैली जो भी वैज्ञानिक पद्धति में क्या होगा, अवलोकन, निरीक्षण, परीक्षण, प्रयोग, ये सारी चीज़ें सम्मिलित रहती हैं, कोडिंग, डिकोडिंग, बहुत सारी चीज़ें रहती हैं, ठीक है। संदिग्धता को दूर करने का प्रयास किया जाता है, तमाम प्रयास, तमाम शोध किए जाते हैं, इसलिए ये जो है काफ़ी लंबा समय लेने वाली शैली है, ठीक है। बाकी सब व्यवहारिक शैलियाँ हैं, निर्देशात्मक हो गया, व्यवहार परक शैली, ये सब व्यवहारिक शैलियाँ, अप्लाइड ये सब शैलियाँ हैं, इसलिए ये जो है कम समय लेती हैं। तो ए वाला राइट आंसर होगा इसका। निर्णय लेने के संदर्भ में फ्रेमिंग प्रभाव निम्नलिखित में से किसका उल्लेख करता है?
तो फ्रेमिंग प्रभाव जो है विकल्पों की प्रस्तुति का ढंग विकल्प के चयन को प्रभावित करता है, तो इसका उल्लेख करता है। विकल्पों की प्रस्तुति का क्या तरीका है, ये विकल्प के चयन को प्रभावित करता है, ठीक है। ये चीज़ आपकी परीक्षा में भी लागू होती है। एग्ज़ाम में जो पेपर बनता है तो विकल्प अगर एकदम आसान आसान दे दिए तो आप आराम से जो सही विकल्प है चुन लोगे, है ना। विकल्प इस तरीके के दे दिए कि आप एलिमिनेट कर दे रहे हो तीन को आसानी से, तो चौथा विकल्प आप इजीली चुन लोगे। विकल्प ऐसा दे दिया कि point zero five, point zero four, point zero three, तब वहाँ पर आप उलझ जाओगे। और भी ज़्यादा टफ दे दिया zero point five three, zero point five two, zero point five one, zero point five four, इस तरीके से दे दिया तो आप और उलझ जाओगे। तो विकल्पों की प्रस्तुति का ढंग विकल्प के चयन को प्रभावित करता है। किसी उच्च संसक्त समूह के, मतलब ऐसा समूह जो पूरी तरह संगठित है, सदस्यों के समालोचनात्मक मूल्यांकन परक निर्णयन क्षमताओं के नष्ट हो जाने की प्रवृत्ति क्या कहलाती है? समूह सोच कहलाती है। मतलब एक व्यक्ति की सोच जो है वो पूरे समूह की सोच है। जब ऐसा हो जाता है तो सही गलत कुछ भी हो, सब एक जैसी सोच रखते हैं, सबकी एक, एक समान विचार हो जाते हैं, सबके एक समान पूर्वाग्रह हो जाते हैं, जो मूल्यांकन परक निर्णय क्षमताओं को नष्ट हो जाने की प्रवृत्ति कहलाती है। ठीक है, समूह ध्रुवीकरण होगा तो दो ग्रुप बंट जाएँगे और ये अपने विचार रखेंगे, ये अपने विचार रखेंगे, और वाद विवाद से एक नया विषय सामने आएगा जो कि संशोधित होगा, सबको सर्वमान्य होगा। दृढ़ता परकता, किसी में दृढ़ता परकता होगी तो कोई व्यक्ति फिर उसको, उसका विरोध करेगा, प्रतिरोध करेगा, इससे भी एक नया विचार जन्म लेगा, कुछ संशोधित होगा, सर्वमान्यता टाइप का होगा। संज्ञानात्मक असंवादिता, तो अब यहाँ देखिए संज्ञानात्मक असंवादिता का अर्थ समझिएगा। संज्ञानात्मक असंवादिता का मतलब होता है जहाँ पर जरूरत, एकदम व्यवहारिक तरीके से समझिए कि जहाँ पर ऐसा लगे कि हमको विरोध करना चाहिए किसी चीज़ का, तो वहाँ पर आप चुप हो जाते हो बोलने के स्थान पर। ठीक है, तो व्यक्ति सामने वाले समझ जाते हैं कि ज़रूर कोई ना कोई बात है, कोई ना कोई ऐसी बात है जो ये हमारे बीच का जो सबसे बढ़िया ज्ञानी व्यक्ति है ये चुप बैठा हुआ है। तब फिर लोग उससे विचार जानने को आते हैं कि भाई क्या ऐसी बात है। तब वो अपनी बात को लोगों के सामने अच्छे ढंग से, अच्छे तरीके से रखता है और समझाता है कि नहीं ऐसा नहीं, ऐसा होना चाहिए। तो इसको संज्ञानात्मक असंवादिता कहते हैं। तो ये तीनों चीज़ें तो इसमें नहीं आएंगी, निर्णय क्षमताओं को नष्ट नहीं करेंगी, ठीक है, सही या गलत कर सकती नष्ट, लेकिन समूह सोच जब हो जाएगी तो ये निर्णयन क्षमताओं को नष्ट करेगी। निर्णयन की वह शैली जो सभी को प्रसन्न रखने में अत्यधिक संबंधित है, अत्यधिक संबंधित है तो व्यवहार परक शैली है। सी वाला राइट आंसर है, जिसमें औपचारिकता न के बराबर रहती। तो अनौपचारिक जब संबंध रहेंगे तो ये निर्णय की सबसे ज़्यादा सबको प्रसन्न करने वाली शैली कहलाएगी। हाँ भैया हमसे भी बात कर रहे हैं, चलो इनको जो है थोड़ी हेल्प ही कर लेते हैं। तो सबको प्रसन्न रखने की अत्य, से अत्यधिक संबंधित है व्यवहार परक शैली। सी वाला राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा निर्णय के परिणामों की संभाव्यता के अनुमान का नियम नहीं है? देखिए ये परिणामों के संभाव्यता का अनुमान ये शोध का विषय है। ये क्या है? शोध का विषय है, जिसमें आपका अवलोकन, निरीक्षण, परीक्षण, उपलब्धता, समायोजन, प्रतिनिधित्ता, ये सभी चीज़ें आती हैं। ठीक है, प्रतिनिधि तथ्य जो होता है वो सभी तथ्यों का क्या करता है? प्रतिनिधित्व करता है। हमने आपको बताया है प्रतिचयन का तरीका, ठीक है, तो सैंपलिंग का तरीका, मतलब कोई अगर समूह है उनमें से कोई मान लीजिए सौ व्यक्ति रह रहे हैं, सौ व्यक्ति में से चार ऐसे व्यक्ति को लीजिए जो सभी समूह, पूरे इस समूह का, पूरे सौ व्यक्तियों का प्रतिनिधित्व करते हों, इन चारों के अंदर ये सारी विशेषताएँ मौजूद हों, इसको सैंपलिंग कहते हैं, प्रतिचयन कहते हैं, प्रतिनिधित्ता कहते हैं। तो ये तीनों तो हैं, लेकिन उपयोगिता का आकलन इसके अंतर्गत नहीं आता। ए वाला राइट आंसर है। अब यहाँ पे फिर से आ गई आत्मा अमर होने है होने वाली बात। वैध मानक आकार के निरपेक्ष न्याय वाक्य में यदि मुख्य पद निष्कर्ष में व्याप्त है तो उसे व्याप्त होना होगा। आत्मा अजर अमर है, आत्मा मर नहीं सकती, ये मुख्य निरपेक्ष वाक्य है। तो ये आत्मा जो है किसमें व्याप्त होगी? नयनम छिदंत शस्त्राणि नयनम दहति पावकः, तो किसमें व्याप्त होगी? मुख्य आधार वाक्य में। तो मुख्य आधार वाक्य क्या, उसमें क्या रहेगा? ये आत्मा अमर है, आत्मा मर नहीं सकती, ये उसमें व्याप्त होगी। सी वाला राइट आंसर है। प्रसंभाव्यता गुण है, इससे आकलन किसी चीज का किया जाता है, तो ये किसका गुण है? हमने आपको बताया ये एक जो शोध है उसका गुण है। तो शोध, इनमें से शोध का गुण कौन सा है? आगमनात्मक युक्ति, आगमन किया जाता है, ठीक है, निर्णय लेने के लिए, ठीक है। तो ये आ, कई जो है तथ्य आंकड़े जुटाए जाते हैं जिनका आगमन पद्धति के द्वारा निष्कर्ष पे निकला जाता है। तो ए वाला राइट आंसर होगा इसका। निम्नलिखित में से किन निर्णयकर्ताओं में समस्याओं के सृजनात्मक समाधान खोजने की अच्छी प्रवृत्ति पाई जाती है? अब यहाँ देखिए, समझिएगा चारों ऑप्शंस को। निर्देशात्मक शैली मतलब जो निर्देश दिया गया है, जिस प्रकार का कहा गया है कि इसी तरह से आप निर्णय लोगे, ठीक है, तो ये जो है सृजन का इसमें कोई चांस नहीं रहता है।
नवाचार का कोई चांस नहीं रहता है। विश्लेषणात्मक शैली में जो कुछ विश्लेषण किया, शोध किया, जो आंकड़े मिले उसी के आधार पर निष्कर्ष निकाल दिया। यहाँ पे भी जो चिंतन है उसकी संभावना कम रहती है। संप्रत्यया संप्रत्ययात्मक जो शैली रहती है, इसमें क्या होता है, ये चिंतन के ढंग को निरूपित करता है। इसमें चिंतन किया जाता है और चिंतन के आधार पर केवल निष्कर्ष नहीं लिया जाता, बस कि निष्कर्ष आने के बाद भी चिंतन किया जाता है कि क्या इसका और भी निष्कर्ष हो सकता था, क्या और अधिक आंकड़े जुटाए सक, जा सकते हैं। ठीक है, तो संप्रत्ययात्मक शैली इसी को कहते हैं, चिंतन की शैली कही कही जाती है इसको। तो सी वाला राइट आंसर होगा। व्यवहारात्मक शैली तो एकदम अनौपचारिक शैली होती है। तो सृजनात्मक समाधान खोजने की अच्छी प्रवृत्ति संप्रत्ययात्मक शैली में निर्णयकर्ताओं में पाई जाती है। अभी देखें, अब आप लोगों को हमने एक बार हिंट दे दिया कि किस तरह से आपको विचार करना है हम पे। अभी मैं डायरेक्ट पुराने प्रश्नों को पढ़ूँगा, उनका आंसर, ठीक है। तो आप लोग देखते जाइए ताकि देर ना हो। छः सात वर्षों के प्रश्न हैं पूरे, ये पूरे आपके सॉल्व हो जाएं। समस्त अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण का अधिभावी विचारणीय तत्व होता है डी, संदर्भ। ओके, दूसरों के साथ प्रभावी संप्रेषण करने की किसी कीमत की क्षमता कहलाती है अंतर्वैयक्तिक दक्षता कहलाती है। जब आप अन्य अभिविन्यासित हो जाते हैं तो आप, ए वाला राइट आंसर है, अपनी सत्यनिष्ठा को बनाए रखते हुए अन्य लोगों की आवश्यकताओं, प्रेरणाओं, इच्छाओं के बारे में विचार करते हैं। ये सारी चीज़ें मैंने जो डिस्क्राइब की ये कहीं पढ़ी हुई नहीं है। आप अगर थोड़ा सा सोच समझ के विचार करोगे तो आप उसी आंसर पे जितने भी प्रश्न दिए हैं बहुत आसानी से पहुंच जाओगे। थोड़ा सा अपने दिमाग को ठहराव देने की आवश्यकता है आपको। तो जब आप अन्य अभिविन्यासित हो जाते हैं तो आप अपनी सत्यनिष्ठा को बनाए रखते हुए अन्य लोगों की आवश्यकताओं, प्रेरणाओं, इच्छाओं के बारे में विचार करते हैं। रंगों से संप्रेषण के लिए किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? तो रंग विद्या का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि रंग एक महत्वपूर्ण संचार साधन है और यह धार्मिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक तथा सामाजिक प्रभावों से जुड़ा हुआ है। अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण में स्रोत भ्रामक के प्रकार निभाए जाते हैं प्रत्येक व्यक्ति के द्वारा। ठीक है, परस्पर विचारों का आदान प्रदान करना अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण कहलाता है। मानव सामाजिक संपर्क, पारस्परिक जागरूकता, सामाजिक अंतःक्रिया के कारण ही सुगमता से अंतर्वैयक्तिक संबंध निर्मित कर पाता है। इसमें प्रतिपुष्टि, फीडबैक एक महत्वपूर्ण तत्व है, क्योंकि इसी आधार पर संप्रेषण की प्रक्रिया आगे बढ़ती है। अतः इसमें स्रोत भ्रामक के प्रकार प्रत्येक व्यक्ति के द्वारा निभाए जाते हैं। किसी समूह या संगठन में संप्रेषण के प्रमुख प्रकार या प्रकारों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह सदस्यों के व्यवहार को नियंत्रित करता है, यह अभिप्रेरणा को बढ़ावा देता है, यह भावनाओं को संवेगात्मक अभिव्यक्ति का अवसर प्रदान करता है, यह निर्णय लेने को सहज बनाता है। संगठन में घुसेंगे तो सारी चीज़ें संप्रेषण में आपको देखने को मिल जाएँगी। डी वाला राइट आंसर है। अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण का एक अन्य नाम क्या है? द्विक संप्रेषण। ठीक है, द्विक संप्रेषण तात्पर्य दो व्यक्तियों के माध्यम से अपने विचारों, सूचनाओं और भावनाओं आदि का आदान प्रदान करना है। इससे अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण भी कहा जाता है। जन प्रवाद ग्रेप वाइन की निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता नहीं है? तो यह प्रबंधन द्वारा नियंत्रित होता है, ये इसकी विशेषता नहीं है, बाकी सारी विशेषताएँ इसकी हैं। ठीक है, सी वाला राइट आंसर है। अनौपचारिक संचार व्यवस्था को अंगूरी लता संचार भी कहते हैं, ग्रेप वाइन कम्युनिकेशन भी कहते हैं, क्योंकि इसका मार्ग भी अंगूर की बेल की तरह टेढ़ा मेढ़ा होता है। इस व्यवस्था में दिए गए संदेश आपसी संबंधों के कारण अफवाहों की तरह फैलते हैं, यह प्रबंधन द्वारा नियंत्रित नहीं होता है। प्रभावी संप्रेषण में अवरोधक क्या है? तो क्या है अवरोधक? प्रभावी संप्रेषण में एक, एक दूसरे एक बात को दूसरे स्थान पर पहुंचाने में बाधा क्या डालते हैं? नीति प्रवचन, निर्णय परक होना और सांत्वना प्रदायी टिप्पणियां, ये सभी अवरोधक का कार्य करती हैं। ठीक है, संप्रेषण अंतःक्रिया के रूप में परिप्रेक्ष्य के अनुसार प्रतिपुष्टि कभी-कभी गैर इरादतन होती है। कभी-कभी संप्रेषण अंतःक्रिया के रूप में परिप्रेक्ष्य के अनुसार प्रतिपुष्टि जो होती है कभी-कभी गैर इरादतन होती है। संप्रेषण दो या अधिक व्यक्तियों के मध्य लिखित, मौखिक, सांकेतिक तथा प्रतीकात्मक माध्यम से विचार एवं सूचनाओं के प्रेषण की प्रक्रिया है। इसमें संदेश मुख्य आवश्यक तत्व है। इस प्रकार अंतःक्रिया के रूप में संदेश कभी-कभी बिना उद्देश्य अर्थात गैर इरादतन भी प्रेषित, प्रेषित होता है। आमने सामने के संप्रेषण का संदर्भ होता है समकालिक। आमने सामने का संप्रेषण समकालिक होता है, जिस समय कहा जाता है उसी समय सुना जाता है। गोल्डन रूल सर्वोत्तम नियम नीतिशास्त्र की हर प्रणाली में निहित होता है और हर आदमी किसी न किसी रूप में इसे स्वीकारता है। अतः यह अकाट्य रूप में स्वस्थ नैतिक सिद्धांत है। इसमें निहित तर्क दोष क्या है जो कहा गया है? तो लोकोत्तेजक। तो लोकोत्तेजक जब गोल्डन रूल यही कहा जाता है कि जनता जिस चीज से, जिस चीज को स्वीकार करे और उसके लिए एकदम एकजुट हो जाए, ठीक। तो ये क्या है? लोकोत्तेजक, लोग, लोगों के अंदर उत्तेजना जागृत करती है कुछ करने की। तो ए वाला राइट आंसर, जनता को आंदोलन के लिए जागृत करने के प्रयास का क्रियान्वयन गोल्डन रूल कहलाता है। प्रासंगिक तथ्यों की उपेक्षा करके जन समुदाय की भावनाओं और उत्साह को उभार कर किसी विषय पर सार्वजनिक स्वीकृति प्राप्त करने का प्रयास लोकोत्तेजक युक्ति दोष कहा जाता है। जन आंदोलन और प्रोपेगेंडा करने वाले इस विधि का सहारा लेते हैं, जैसे राष्ट्रवाद हो गया, पाकिस्तान हो गया, चाइना हो गया। संप्रेष मतलब कि भारत के संदर्भ में संप्रेषण प्रतिभागियों का चयन किन कारकों द्वारा प्रभावित होता है? तो सान्निध्य, उपयोगिता, अकेलापन, अकेलापन, इससे संप्रेषण प्रतिभागियों का चयन प्रभावित होता है।
कालिक संप्रेषण का अध्ययन कहा जाता है क्रोनेमिक्स के रूप में। दो या दो से अधिक व्यक्तियों द्वारा तथ्यों, विचारों, सोच और सूचना का मौखिक लिखित संकेतों अथवा मुद्राओं के माध्यम से संप्रेषण के आदान प्रदान की प्रक्रिया ही क्रोनेमिक्स के नाम से जानी जाती है। वह नया छात्र कहता है कि मैं उसका प्रिय प्राध्यापक हूँ, उसकी बात अवश्य ही सत्य होगी, मतलब उसकी बात को सत्य मान लेना। हो सकता है वो चाटुकारिता कर रहा हो और अंदर ही बाहर आपको गाली देता हो, क्योंकि कोई भी विद्यार्थी अपने प्रिय अध्यापक से झूठ नहीं बोलता। गद्यांश में निहित तर्क दोष क्या है? चक्रक है कि सामने वाला जो हमारे जो बात कह रहा है, जैसे मैंने आपको बताया ना एक चक्र में है, तो बगल वाला व्यक्ति जो आप तक सूचना पहुंचा रहा है, आपको लगेगा कि यह सत्य ही कह रहा होगा, तो ये क्या है? चक्रक दोष है। सी वाला राइट आंसर है। ओके, तो उपर्युक्त प्रश्न में तर्क दोष चक्रक है जो तार्किक रूप से दोषपूर्ण सिद्ध किया जा सकता है। इसे संप्रेषण में हत्वाभास, तर्काभास और भ्रामकता भी कहते हैं। निर्णय क्षमता एवं समस्या समाधान के प्रश्न। निर्णय लेने का पहला चरण क्या होता है? विशिष्ट लक्ष्यों को स्थापित करना। तो निर्णय लेना एक संज्ञानात्मक प्रक्रिया के रूप में माना जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप विश्वास या अन्य वैकल्पिक संभावनाओं के मध्य एक चुनाव किया जाता है। निर्णय लेने का प्रथम चरण विशिष्ट लक्ष्यों को स्थापित करना होता है। निम्नलिखित में से कौन सा समूह सदस्यों द्वारा प्रभावी निर्णय निर्माण के संदर्भ में हानिकारक हो सकता है? तो चरम संशक्तिशीलता, किसी भी व्यक्ति से अगर चरम संशक्तिशीलता है तो आप अच्छा निर्णय, प्रभावी निर्णय, निष्पक्ष निर्णय नहीं ले पाएंगे। तो ए वाला राइट आंसर है। एक ऐसा सामूहिक प्रयास जो वैकल्पिक विचार उत्पन्न कर एक प्रबंधक को समस्या का समाधान करने में सहायता करता है कहलाता है बुद्धियोत्तेजक। तो बुद्धिशीलता या बुद्धियोत्तेजक एक समूह सृजनशीलता का तकनीक है जिसके द्वारा सदस्यों के सहज योगदान द्वारा प्रस्तुत विचारों की सूची बनाकर किसी विशेष समस्या के लिए निष्कर्ष निकालने के प्रयास किए जाते हैं। हो सकता है किसी का निष्कर्ष हमसे भी अच्छा हो, हमारी सोच से भी अच्छा हो। जटिल समस्याओं की स्थिति में समूह निष्पादन उच्चतर होता है विकेंद्रीकृत नेटवर्क में। जैसे विकेंद्रीकृत नेटवर्क है उसमें निष्पादन उच्चतम होता है, इसीलिए हमने लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण को बढ़ावा दिया है ताकि गांव स्तर तक विकास कार्यों को पहुंचा सकें। तो डी वाला राइट आंसर है। निम्नलिखित निर्णयन शैली में से किसमें अस्पष्टता के लिए निरंतर सहनशीलता पाई जाती है? तो निर्देशात्मक शैली में, ठीक है, अस्पष्टता के लिए निरंतर सहनशीलता पाई जाती है, मतलब जो कह दिया स्पष्ट नहीं है तो भी उसी रूप में लागू कर दिया। कुल मिला के बात यही है। ये तमाम शैलियां आप जूम करके एक बार पढ़ लीजिएगा, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा एक किसी निर्णय के परिणाम की व्यक्तिनिष्ठ संभावना के अनुमान का नियम नहीं है? तो ये कौन सा है? उपयोगिता का आकलन। ये जो है आ, किसी निर्णय के परिणाम की व्यक्तिनिष्ठ संभाव्यता के अनुमान का नियम नहीं, बाकी सब व्यक्तिनिष्ठ उपयोगिता का आकलन व्यक्तिनिष्ठ नहीं, बाकी उपलब्धता, प्रतिनिध्यात्मकता, अभियोजन, ये सभी व्यक्तिनिष्ठ संभाव्यता के अनुमान के नियम हैं।
निर्णय क्षमता का सार है विकल्पों के मध्य चयन करना। निर्णय क्षमता का सार है कि जितने विकल्प हैं उनके मध्य एक विकल्प का चयन करना ही करना रहता है। चाहे दो विकल्प एकदम सही सही लगे, लेकिन फिर भी आपको चुनना तो एक ही विकल्प है। इसलिए मोस्ट अप्रोप्रिएट को चुनना होता है। कभी कभी ऐसा भी होता है कि दोनों में से दोनों एक को चुनना वो आपको गलत कर देगा, आपको दुखी कर देगा या फिर गलत कहा जाएगा, लेकिन जो सबसे सही हो उसी को आपको चुनना होता है। इसी को निर्णयन कहते हैं। तो निर्णयन प्रक्रिया प्रबंधन का एक आवश्यक कार्य है। निर्णयन प्रक्रिया को के एक या अधिक विकल्पों में से एक का चुनाव ही वास्तव में निर्णय लेना कहलाता है। यही निर्णयन क्षमता का सार है। वह कौन सी मानसिक प्रकार है जो समस्या समाधान में सहायक नहीं होता है? तो प्रकार्यात्मक स्थिरता, पूरी तरह से स्थिरता जो है ये जो है समस्या समाधान में सहायक नहीं होती है। निम्नलिखित में से किस निर्णय निर्माण तकनीक में विचारों का योगदान देने के लिए संरचित नियम समाहित होते हैं? तो नामिक समूह तकनीक में, सी वाला राइट आंसर है। इस, इसको पढ़ना चाहते हैं तो इस तरह से पढ़ सकते हैं, ठीक है, क्योंकि बहुत लंबा हो जाएगा अगर सब पढ़ना शुरू कर देंगे तो। निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता सामाजिक रूप से वंचित व्यक्तियों के लिए उचित निर्णय लेने के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? परानुभूति। किसी संगठन में अधिकारी तथा अधीनस्थों के मध्य नियमित अंतरक्रिया का सबसे बड़ा लाभ यह है कि यह प्रभावी निर्णय निर्माण को सुगम बनाती है। अधिकारी और अधीनस्थों के मध्य नियमित अंतरक्रिया का सबसे बड़ा लाभ है, यह प्रभावी निर्णय निर्माण को सुगम बनाती है। सी वाला राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा संप्रेषण प्रक्रिया का अंग नहीं है? तो जीवन मूल्य एवं दृष्टि ये संप्रेषण प्रक्रिया का अंग नहीं है। बाकी माध्यम किस माध्यम से हो रहा है, संचरण किस किस तरह से हो रहा है, सूचना को किस प्रकार दी जा रही है, सभी चाहे तो पढ़ सकते हैं एक बार, ठीक है। हम हालाँकि हम ये पूरा पीडीएफ आपको शेयर कर ही देंगे, देख लीजिएगा। उच्च अनुरूपता समूह के लिए आ, किए गए अतार्किक निर्णय कहलाते हैं समूह सोच। क्या कहलाते हैं? समूह। इस, इसको इसके पहले भी आ चुका है, ये देखे थे हम हम लोगों ने देखा ही था। निर्णय आप लोग चाहें तो इसको एक बार देख सकते हैं, ठीक है। लेकिन हमने जिस तरह से समझाया वो ज़्यादा उचित तरीका है, व्यवहारिक तरीका। निर्णय लेने की कौन सी पद्धति सर्वाधिक उपयोगी है? तो दृढ़ता परख जो, तो इनमें से दृढ़ता परख जो पद्धति है सर्वाधिक उपयोगी है निर्णय लेने के लिए। निम्नलिखित में से कौन सा कक्षागत संप्रेषण में सम्मिलित नहीं है? तो अप्रत्यक्ष संप्रेषण जो है, कक्षागत कक्षागत संप्रेषण जो होता है आमने सामने का संप्रेषण होता है, तो ए वाला राइट आंसर है, ठीक है। सुनने को सर्वाधिक अच्छी तरह से परिभाषित किया जा सकता है, जो हम सुनते हैं उसका अर्थ निकालने में प्रयुक्त एक प्रक्रिया के रूप में।
प्रतिक्रिया देने से आप क्या समझते हैं? तो एक संदेश के प्रति अपनी समझ की पुष्टि करना, मतलब हमने कुछ सुना है उसके प्रति हम हम प्रतिपुष्टि कर रहे हैं, यही हमारी प्रतिक्रिया है। नहीं प्रतिक्रिया कर रहे हैं इसका मतलब ये समझेंगे या तो ये ध्यान नहीं दे रहे हैं या हमको अवॉइड कर रहे हैं या फिर कोई कुछ समझ में नहीं आया इनको। निम्नलिखित में से कौन सा क्षैतिज संप्रेषण का एक प्रकार है? तो पार्श्विक संप्रेषण बता चुके हैं इसके पहले ही। अधोलिखित में से कौन सा विकल्प शाब्दिक संवाद को इंगित करता है? तो प्रोफेसर शर्मा ने अपना व्याख्यान कक्षा में दिया, तो शाब्दिक संवाद है, व्याख्यान दे रहे हैं। किस उद्देश्य हेतु वृत्ताकार संचार सर्वाधिक उपयुक्त है? तो सदस्य संतुष्टि के लिए वृत्ताकार संचार सर्वाधिक उपयुक्त होता है। ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा एक संप्रेषण का रूप नहीं है? तो मनोरंजात्मक मनोरंजक उपन्यास पढ़ना ये संप्रेषण का रूप नहीं, बाकी साक्षात्कार, संवाद, सामाजिक अंतर्क्रिया, ये संप्रेषण हमेशा दो लोगों में कम से कम होगा, ध्यान रखिएगा। बी वाला राइट आंसर है। हाव भाव द्वारा संप्रेषण संबंधित है काइनेसिक्स से, ये पिछला प्रश्न ही जो हम लोगों ने देखा था। ठीक है, ये एक बार पढ़ लीजिएगा पूरा, जूम करके देख लीजिए। संप्रेषण के प्रक्रम में अंतिम चरण है, तो ये अंतिम चरण इसके पहले भी आपने देखा था, प्रतिपुष्टि अंतिम चरण होता है। किसी संगठन में वह संप्रेषण जो अधीनस्थों को लक्ष्यों को निर्दिष्ट करने के लिए प्रयुक्त किया जाता है कहलाता है अधोगामी संप्रेषण। ये सारी चीजें देख चुके हैं आप लोग। निम्नलिखित में से कौन सा किसी कार्यस्थल में संप्रेषण की एक बाधा नहीं है? तो सक्रिय श्रवण बाधा नहीं, बाकी सब बाधाएँ हैं। बहुत आसानी से सब सवाल आप लोग कर सकते हैं। प्रेमचंद का प्रत्येक उपन्यास एक दिन में पढ़ा जा सकता है, इसलिए प्रेमचंद के सभी उपन्यास एक दिन में पढ़े जा सकते हैं। इसमें निहित तर्क दोष है संग्रह, है ना, संग्रह। अब एक उपन्यास एक दिन में पढ़ सकते हैं तो सभी उपन्यास एक दिन में कैसे आप पढ़ सकते हो? तो ये संग्रह संबंधित दोष। प्रेमचंद का प्रत्येक उपन्यास एक दिन में पढ़ा जा सकता है, इस वाक्य में संग्रह तर्क दोष निहित है क्योंकि एक उपन्यास को एक दिन में पढ़ा जा सकता है। यह एक कारण नहीं हो सकता कि सभी या उपन्यास इसी कारण एक दिन में पढ़े जा सकते हैं, तो ये संग्रह तर्क दोष है। हो सकता है कोई कोई उपन्यास उससे ज़्यादा बड़ा हो। ये उपन्यास 120 पेज का है तो आपने पढ़ लिया, प्रेमचंद ने कोई 240 पेज का उपन्यास पढ़ा है तो उसको क्या एक दिन में पढ़ा जा सकता है? नहीं। तो संग्रह संबंधी तर्क दोष है जब एक के साथ सबको आपने सम्मिलित कर दिया। सफलता के लिए शिक्षा अनिवार्य है, शिक्षा सफलता की कुंजी है।
तो देखिए, सफलता के लिए शिक्षा अनिवार्य है, क्या सार्वभौमिक सत्य हो सकता है? नहीं, नहीं हो सकता है। क्यों? क्योंकि सफलता, सफल तो वो लोग भी हैं जैसे खेल से संबंधित हैं। मान लीजिए कोई अनपढ़ व्यक्ति है, वो खेल में सफल हो जा रहा है और ओलंपिक मेडल जीत कर चला आ रहा है, तो शिक्षा तो ग्रहण नहीं की, फिर भी सफलता ग्रहण कर ली, तो ये सार्वभौमिक सत्य नहीं है। तो पहला वाला गलत है। दूसरा, शिक्षा सफलता की कुंजी है, बिल्कुल सही है, ये राइट आंसर है आर वाला। तो ए सही है, आर गलत है, इसका राइट आंसर ये होगा। निम्नलिखित शब्दों का कौन सा क्रम सही है? तो डी वाला, पकाना, चबाना और पचाना। ध्यान रखिएगा, अनिवार्य यहाँ पे शब्द जुड़ा हुआ है, इसीलिए काफ़ी लोगों को लगेगा कि नहीं ये तो सही है, बिना शिक्षा के सफलता कैसे प्राप्त। यहाँ अनिवार्य शब्द जुड़ा है, मतलब सफलता तभी मिलेगी जब शिक्षा ग्रहण होगी, शिक्षा प्राप्त करेंगे। तो ये ऐसा कुछ जरूरी है नहीं। बहुत लोग गा, गाय, गायक भी हैं बहुत सारे जो अनपढ़ रहे हैं, कुछ भी पढ़े नहीं हैं, ठीक है, फिर भी तो वो बहुत ज़्यादा सफल रहे हैं। एक्टिंग में बहुत सारे जो लोग हैं वो सफल रहे हैं। तो शिक्षा जरूरी नहीं है, अनिवार्य नहीं है। जरूरी तो है, अनिवार्य नहीं है। महत्वपूर्ण है, अनिवार्य नहीं है। निम्नलिखित शब्दों का कौन सा क्रम सही है? तो ये तो बड़ी आसानी से कर लेंगे, ठीक है। पकाना, फिर चबाना, फिर पचाना। पौधा एक वनस्पति, अब इस, इसका उल्टा तो आप करते हो तो बात अलग है, पहले चबा लेते हो, फिर पचाते हो, फिर पकाते हो। <laughs> पौधा एक वनस्पति जीवधारी है, यह उदाहरण है पर्यायवाची परिभाषा का। तो एक वनस्पति जीवधारी है तो एक प्रकार का पर्यायवाची परिभाषा है, मतलब इस परिभाषा में अन्य चीजें पौधे के अलावा भी पेड़, रूख जितने भी हैं, ठीक है, झाड़ियाँ, जंगल सब आ जाते हैं पौधे के अलावा भी, तो ये पर्यायवाची परिभाषा के अंतर्गत आएगा। सी वाला राइट आंसर है। निम्नलिखित कथनों के विचार कीजिए। कमला रवि की पत्नी नहीं है, प्रेमलता रवि की माँ है। चलिए ये तो रीजनिंग का प्रश्न हो गया, आगे बढ़ते हैं। रीजनिंग का प्रश्न है यह, ठीक है। भारतीयों का अमीर, गरीब, बुद्धिमान तथा मंदबुद्धि में विभाजन उदाहरण है, मिश्रित विभाजन का उदाहरण है, ठीक है। तो भारतीय समाज एक मिश्रित समाज का उदाहरण है जिसमें अमीर, गरीब, बुद्धिमान, मंदबुद्धि के साथ ही बहुत से भाषाई एवं धार्मिक संस्कृति के लोग निवास करते हैं। इसके संदर्भ में कहा जाता है कि भारत विविधताओं का देश है। तथ्य, सामग्री और निष्कर्ष के बीच मानसिक संयोजन कहलाती है अनुमान लगाना। तथ्य, सामग्री और निष्कर्ष के बीच मानसिक संयोजन अनुमान लगाना को कहते हैं। चयनों को संकुचित करने में प्रयुक्त प्रविधियों की प्रक्रिया कहलाती है निर्णय लेना। निम्नलिखित में से किस संप्रेषण अंतःक्रिया में हमें अवश्य ध्यान देना चाहिए कि हमें क्या करना चाहिए? नियामक नियम।
संप्रेषण अंतक्रिया में हमें अवश्य ध्यान देना चाहिए कि हमें क्या करना चाहिए। संचार प्रक्रिया में निम्नलिखित में से कौन सा चरण पहले आता है? इसके पहले आप देख ही चुके हैं, तो कूट लेखन इनमें से पहले आता है। निम्नलिखित में से कौन उस कौशल को स्पष्ट कर, वो फिगरवा रट लीजिए जो शुरुआत में दिखाया था। निम्नलिखित में से कौन उस कौशल को स्पष्ट करता है जो अंतःक्रिया एवं संप्रेषण को सुगम बनाता है? तो सामाजिक कौशल, बी वाला राइट आंसर है। अधोलिखित में से कौन सकारात्मक संप्रेषण माध्यम नहीं है? तो ज्यादा वैयक्तिक होना, ये सकारात्मक संप्रेषण माध्यम नहीं है। समूह की भावना से ही कार्य संगठन में करना होता है, ज्यादा वैयक्तिक होना हानिकारक होता है, तो ए वाला राइट आंसर है। संचार में निष्पंदन के बुरे प्रभाव पहले ही चर्चा कर चुके हैं। कम करने के लिए किस उपाय का उपयोग किया जाता है? तो लघु परिधिकरण का। संचार में निष्पंदन के बुरे प्रभाव को कम करने के लिए लघु परिधिकरण के उपाय को प्रयोग किया जाता है। इसमें नज़दीकियां घटाई जाती हैं, ठीक है। जो केंद्रक है इससे नज़दीकी जब बढ़ेगी, परिधि जब बढ़ेगी तो निष्पंदन जो है का दुष्प्रभाव होगा और दूर करना होगा तो सबको नज़दीक लाना होगा, ठीक है। तो ये जो है राइट आंसर लघु परिधिकरण। औपचारिक दिशा निर्देश एवं प्राधिकार पदानुक्रम संचार के किस प्रकार के उदाहरण हैं? तो नियंत्रण के उपागम है। औपचारिक दिशा निर्देश देना, प्राधिकार पदानुक्रम संचार, ये नियंत्रण के साधन है। ए वाला राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन द्वंद्व समाधान की अस्वस्थ अनुक्रिया है? तो समझौता पाने की अक्षमता, समझौता पाने की अक्षमता द्वंद्व समाधान की अस्वस्थ अनुक्रिया है। समानुभूत के लिए निम्नलिखित में से कौन सही है? तो इनमें से केवल दूसरा सही है। समानुभूति और सहानुभूति दोनों समान है, गलत है। सहानुभूत मतलब आपने कोई गरीब देखा, उसकी दस रुपए देकर पचास रुपए देकर मदद कर दी, है ना, उसने ये मदद कर दी, चलो हम कुछ पुण्य कर दे रहे हैं। लेकिन फिर दूसरा व्यक्ति आया, उसने गरीब को देखा, उसके कष्ट को अनुभव किया, इसको कहेंगे परानुभूति या समानुभूति कहेंगे, उसके समान अनुभूति की। कोई दिव्यांग व्यक्ति देखा, उसके समान अनुभूति की, अरे कैसे चलता होगा, कैसे इसको कितनी कठिनाई होती होगी। इस तरीके से जब आप कार्य करोगे तो आप प्रयास करोगे कि आप उसकी और ज़्यादा मदद कर पाओ, और हेल्प कर पाओ। केवल दस रुपये देकर आप चले ना जाओ, ठीक है, बाकी आ, आप आगे के खाने का भी उसका जुगाड़ करके चलाओ, इस ओर प्रेरित करता है ये। तो पहला वाला गलत है। व्यक्ति में दूसरों की भावनाओं को समझना समानुभूत है, तो ये बिल्कुल सही है। दूसरे के कष्टों और संवेगों का अनुभव करने और समझने को समानुभूति कहते हैं। संचार में सबसे महत्वपूर्ण शब्द क्या है? तुम और हम। तुम और हम की भावना जो है ये महत्वपूर्ण है, ठीक है। अशाब्दिक संचार में निहित हैं भाव भंगिमा, देह मुद्राएं, भावात्मक अभिव्यक्ति, ये सभी अशाब्दिक, शब्दों की जरूरत नहीं है, जुबान की जरूरत नहीं है।
हालाँकि लोक सेवा आयोग ने 2020 में ए उत्तर माना था, रिवाइज आंसर की दी नहीं है, इसलिए पता नहीं चला है कि इन्होंने बदला है कि नहीं बदला है, लेकिन बी वाला राइट आंसर होगा। लहजे में तो आपकी भाषा जुबान आ ही जाती है, है ना। अंतर्वैयक्तिक शब्दों में किसमें अधिक समय लगता है? तो विश्वास बनने में अधिक समय लगता है अंतर्वैयक्तिक संबंधों में, तभी औपचारिक से अनौपचारिक रिलेशन कायम रहता है। निम्नलिखित में से किसका प्रयोग अंतर्वैयक्तिक संबंध व्यक्त करने में नहीं किया जाता है? तो इसमें से किसका प्रयोग नहीं किया जाता है? संगठनात्मक कौशल को छोड़कर लोक कौशल, जीवन कौशल, मृदु कौशल का प्रयोग अंतर्वैयक्तिक संबंध व्यक्त करने में किया जाता है। तो ठीक है, तो डी वाला राइट आंसर है। साइमन द्वारा प्रस्तावित निर्णय लेने की प्रक्रियाओं में से निम्नलिखित में से विषम प्रक्रिया कौन सी है? तो तदात्मीकरण क्रिया। तो साइमन द्वारा प्रस्तावित निर्णय लेने की क्रियाओं में तदात्मिकरण क्रिया एक विषम प्रक्रिया है, बाकी सब प्रक्रियाएँ सम, सम प्रक्रियाएँ हैं। बुद्धिपूर्ण क्रिया, अविकल्प क्रिया, चयन क्रिया। अधोलिखित में से कौन निर्णय प्रक्रिया का अंतिम चरण है? निर्णय की प्रभावकारिता का मूल्यांकन ये अंतिम चरण है। तो निर्णय की प्रभावकारिता का मूल्य मूल्यांकन किसी भी शोध प्रक्रिया का अंतिम चरण रहता है, ध्यान रखिएगा। तो निर्णय वो संप्रेषण का अंतिम चरण प्रतिपुष्टि था, ध्यान रखिएगा। आप बिल्कुल निर्णय में मूल्यांकन अंतिम प्रक्रिया अंतिम चरण होता है। तर्कना के स्थापित नियमों के विपरीत निर्णयन प्रक्रिया में निहित है अनिश्चितता। निर्णयन प्रक्रिया में व्यक्ति के सामने कई विकल्प होते हैं, इनमें उपलब्ध सूचनाओं की अनिश्चितताएँ होती हैं। इस अनिश्चितता का मुख्य कारण यह होता है कि उपलब्ध सूचना के कई पहलू गायब होते हैं। सहज ज्ञान निर्णय अनुभव, भावनाओं और संचित फैसलों पर आधारित निर्णय होता है। एक सुपरिभाषित समस्या में अधोलिखित विशेषताएँ होती हैं, क्या-क्या? प्रारंभिक अवस्था, लक्ष्य अवस्था, संकारक एवं नियंत्रक अवस्था। ये सुपरिभाषित समस्या में प्रयुक्त विशेषताएँ होती हैं। समस्या समाधान में के त्रिप्रक्रम आगम आगम के अनुसार निम्न में से कौन अंतर्दृष्टि का एक प्रकार नहीं है? तो इसमें चयनात्मक कूट संकेत, चयनात्मक तुलना और चयनात्मक संयुक्ति आते हैं। इसमें चयनात्मक भंडारण नहीं आता है, तो सी वाला राइट आंसर होगा।
सा है ये बताता जाऊँगा ताकि वीडियो जल्दी खत्म हो जाए, ज़्यादा देर न लगे आपको। पढ़ने के लिए आप जो उत्तर इसका दिया हुआ है वो आप पीडीएफ लेकर पढ़ सकते हैं, टेलीग्राम पे मैं तुरंत दे दे रहा हूँ, ठीक है। संप्रेषण में किसका नियम प्रयुक्त होता है? के I double S S का। बी इसका उत्तर होगा keep it short and simple, ठीक है। कम्युनिकेशन में किसका नियम keep it short and simple के लिए प्रयुक्त होता है। निम्नलिखित में से कौन सा कारण त्योरी चढ़ाने के नकारात्मक संकेत के रूप में व्यक्त किया जाता है? त्योरी चढ़ाना कहते हैं ना, एक कहावत भी कही है, त्योरी चढ़ा रहे हैं, तो किससे? डी से, इसका जो है किससे, किसके नकारात्मक संकेत के रूप में व्यक्त किया जाता है? चिढ़ के, ठीक है।
डी होगा इसका उत्तर। निम्नलिखित कारणों में देखिए बहुत ही सिंपल चीजें होती हैं, थोड़ा सा शब्द जटिल होते हैं इसलिए समझ में नहीं आती हैं। यदि आप थोड़ा सा व्यवहारिक रूप से समझने का प्रयास करेंगे तो प्रश्नों को समझ पाएंगे। अगर हिंदी में ना समझ आए तो इंग्लिश में उसको समझने का प्रयास करिए, ठीक है। इंग्लिश इसका हमारे पास प्रश्न पत्र उपलब्ध नहीं था इसलिए मैं नहीं बता पा रहा हूं। अगर मिलता है तो इंग्लिश वाला भी मैं सेगमेंट करा दूंगा। निम्नलिखित कारणों में से कौन आगे झुकने के धनात्मक वैयक्तिक संकेत द्वारा अभिव्यक्त किया जाता है? ठीक, इसमें एकाग्रता होगा इसका उत्तर। ये आगे झुकने के धनात्मक पॉजिटिव वैयक्तिक संकेत द्वारा अभिव्यक्त किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन संप्रेषण की बाधाओं में गृहीता की कमजोरी है? गृहीता मतलब ग्रहण करने की कमजोरी है। निम्नलिखित जो ग्रहण करता है उसकी कमजोरी, जो संप्रेषण की बाधाओं में गृहीता की कमजोरी क्या है? पूर्वाग्रह, ठीक है, पूर्वाग्रह गृहीता कमजोरी है। बाकी सब प्रेषक जो संदेश भेजता है उसकी अस्पष्टता, शब्दाडंबर, समय, ये सब जो भेज रहा है संदेश उसकी कमजोरी है। जबकि पूर्वाग्रह से ग्रसित होना ये गृहीता की, जिसके पास संदेश भेजा जा रहा है उसकी कमजोरी है। यहाँ कथन और कारण दिया हुआ है। अंतर्वैयक्तिक भूमिकाएं व्यक्ति के उन व्यवहारों से संबंधित होती हैं जो अंतर्वैयक्तिक संबंधों पर केंद्रित होते हैं। रीजन है, ऐसी भूमिकाएं अधिकार और संस्कृति से प्रत्यक्षतः जुड़ी होती हैं। इसमें ए और आर दोनों सही हैं और आर ए का सही स्पष्टीकरण करता है। अर्थात अंतर्वैयक्तिक भूमिकाएं व्यक्ति के उन व्यवहारों से संबंधित होती हैं जो अंतर्वैयक्तिक संबंधों पर केंद्रित रहते हैं और ऐसी भूमिकाएं अधिकार और संस्कृति से प्रत्यक्षतः जुड़ी होती हैं, इसीलिए ए सही है। ठीक है, तो ए जो है इसका ए और आर दोनों सही है और आर ए का सही स्पष्टीकरण करता है। निम्नलिखित में से कौन सी अंतर्वैयक्तिक भूमिका नहीं है? इसमें नाम मात्र का अध्यक्ष, नेता, संपर्क। डी जो है मालिक, बॉस जो होता है वो अंतर्वैयक्तिक भूमिका में नहीं आता है, जबकि नाम मात्र का अध्यक्ष, नेता, संपर्क भूमिका तीनों जो है अंतर्वैयक्तिक भूमिकाएं हैं। जो अल्पकालिक समायोजनों एवं दीर्घकालिक संरचनात्मक परिवर्तनों में समता बनाए रखे उसे क्या कहेंगे? संसाधन आवंटक। संसाधन आवंटक बी इसका उत्तर होगा। द्वंद्व समाधान में निम्नलिखित में से कौन द्वंद्व संबंधी या संघर्ष संबंधी मुद्दों के बारे में सहमति के क्षेत्रों पर बल देने और असहमति के क्षेत्रों की उपेक्षा की व्याख्या करता है? इसका बी उत्तर होगा शमन करना। मामले को जो विवाद है उसका शमन करना ना, सहमति के क्षेत्रों पर बल देने और असहमति के क्षेत्रों की उपेक्षा करने की व्याख्या करता है बी शमन करना। द्वंद्व समाधान की शैलियों में से कौन बचकर निकलने की शैली के रूप में जाना जाता है? सी इसका उत्तर होगा कि निर्णय टालने द्वारा दोनों पक्षों की रुचियों की उपेक्षा करना, निर्णय को एक प्रकार से टालना, कौन ये बचकर निकलने की शैली के रूप में जाना जाता है।
निम्नलिखित में से कौन दूसरों के साथ संबद्ध होने की आवश्यकता दर्शाता है? सम्मिलित होने की आवश्यकता, ये दूसरों के साथ संबद्ध, संबद्ध होने की आवश्यकता दर्शाता है, ठीक है। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलाना है। संप्रेषण की बाधाएँ और बाधाओं के प्रकार दिए हुए हैं, इनको मिलाना है। अर्थात शब्द भंडार से संबंधित क्या है बाधा? भाषा, भाषा संबंधित बाधा है ये, ठीक है ना। शब्द भंडार। दूरी जो है ये, ये संरचनात्मक बाधा है, ठीक है ना। दूरी संरचनात्मक बाधा है। जल्दबाजी पारिस्थितिकी बाधा है और कोलाहल पर्यावरणीय बाधा है, ठीक। तो इसका उत्तर होगा डी, चार एक तीन दो, चार एक तीन दो। शब्द भंडार भाषा संबंधी बाधा है, दूरी संरचनात्मक बाधा है, जल्दबाजी पारिस्थितिकी बाधा है, कोलाहल पर्यावरणीय बाधा है। निम्नलिखित में से कौन तदनुभूति पूरक श्रवण की विशेषता नहीं है? तदनुभूति परक श्रवण की विशेषता नहीं है। बी होगा मूल्यांकन परक होना तदनुभूति पूरक श्रवण की विशेषता नहीं है। निम्नलिखित संप्रेषण के पक्षों में से बेमेल बेमेल पद ज्ञात करना है। संप्रेषण के पक्षों में से बेमेल पद ज्ञात करना है। पहुंच, विषयों की प्राथमिकता, बाधाएँ और व्यवहार का अर्थ। तो इसमें डी उसका उत्तर होगा, ठीक है। ये सभी जो है बाकी तीन जो है भौतिक पक्ष हैं, जबकि व्यवहार का पक्ष संप्रेषण का मनोसामाजिक पक्ष है, ठीक। निम्न, इसलिए डी इसका उत्तर होगा। निम्नलिखित में से कौन एक अंतर्व्यक्तिक संबंधों का निर्माण में समस्या उत्पन्न कर सकता है? शर्मीलापन, सामाजिक परिपक्वता, दृढ़ता परकता या फिर तदनुभूति। तो इसमें शर्मीलापन अंतर्वैयक्तिक संबंधों के निर्माण में समस्या उत्पन्न करते हैं। किसी संगठन में संप्रेषण जो प्रकार्यों एवं स्तरों से परे जाता है, जो प्रकार्यों और स्तरों में नहीं चलता, उसे क्या कहते हैं? विकर्ण संप्रेषण उसको कहते हैं। ये जितने प्रकार के संप्रेषण हैं सबके बारे में दिया हुआ है। अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण के निम्नलिखित प्रतिमानों में से किसमें समानता संबंध संपोषित होता है, परंतु प्रत्येक व्यक्ति के पास भिन्न क्षेत्रों का प्राधिकार भी होता है? तो संतुलित विभाजन प्रतिमान, समानता प्रतिमान, असंतुलित विभाजन प्रतिमान और एकाधिकार प्रतिमान। तो इसका उत्तर होगा संतुलित विभाजन प्रतिमान। जितने प्रतिमान हैं सबके बारे में दिया है, पढ़ सकते हैं आप। निम्नलिखित संप्रेषण संजालों में से किसमें समूह का प्रत्येक सदस्य केवल अपने से निकटतम सदस्य से ही संप्रेषण कर सकता है? तो चक्र, वायु, वृत्त या श्रृंखला में, तो श्रृंखला संजाल में समूह का प्रत्येक सदस्य केवल अपने से निकटतम सदस्य से ही संप्रेषण कर सकता है, अन्य से नहीं, ठीक। तो श्रृंखला संजाल इसका सी उत्तर होगा। जब व्यक्ति यह अनुभव करते हैं कि उनके व्यवहार को प्रतिबंधित किया जा रहा है तो वे एक प्रकार से प्रतिक्रिया करते हैं। इस प्रतिक्रिया को कहा, क्या कहा जा सकता है? मनोवैज्ञानिक प्रतिघात। एक बार फिर, जब व्यक्ति यह अनुभव करते हैं कि उनके व्यवहार को प्रतिबंधित किया जा रहा है तो वे एक प्रकार से प्रतिक्रिया कर, उस प्रतिबंध के खिलाफ प्रतिक्रिया करते हैं, जिसको मनोवैज्ञानिक प्रतिघात कहा जाता है। संप्रेषण को प्रक्रम में, संप्रेषण के प्रक्रम में प्रथम चरण क्या होता है? कूट संकेतन प्रथम चरण होता है। ये दिया हुआ है संप्रेषण के प्रक्रम के विभिन्न चरण निम्न प्रकार हैं। प्रेषक, फिर कूट संकेतन, फिर संदेश, फिर विसंकेतन ग्रहण, ठीक। तो इनमें से पहला क्या होगा? कूट संकेतन पहला चरण होगा, ठीक है। प्रेषक हालांकि पहला होता है, प्रेषक सबसे पहले क्या करेगा? कूट संकेतन करेगा, फिर संदेश, फिर विसंकेतन ग्रहण, जो ग्रहण करेगा विसंकेत डिकोडिंग के द्वारा जो है उसको ग्रहण करेगा, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा कौशल किसी के साथ निकट मित्रता को बनाए रखने में सहायक होता है? बी इसका उत्तर होगा स्वैच्छिक रूप से आवश्यकता पड़ने पर सहायता करना। ये कौशल किसी के साथ निकट मित्रता को बनाए रखने में सहायक होता है। निम्नलिखित कथनों विचार करें, लोग और उनकी समस्याएं विलक्षण होती हैं। सक्रिय श्रवण उस व्यक्ति को जिसे सुना जा रहा है कुछ संप्रेषित करता है। ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या करता है, इसका डी उत्तर होगा, ठीक है। प्राप्त किए गए संदेश में कोई विचलनशीलता जिसका पूर्व कथन स्रोत पर नहीं किया जा सकता है गुणारोपित की जाती है। प्राप्त किए गए संदेश में कोई विचलनशीलता जिसका पूर्व कथन स्रोत पर नहीं किया जा सकता था गुणारोपित किस पे की जाती है? कोलाहल पे, ठीक है। बी इसका उत्तर होगा। अब यहाँ पे दिया है संचार के प्रकार और चर, संचार के प्रकार दिए हुए हैं और चर दिया हुआ है। तो इस संचार के प्रकार दिए हुए हैं, उनका चर दिया हुआ है, किसके द्वारा ये किए जाते हैं। तो देखिए इन या इन, इन, इनमें जो है किस चीज को ये इंगित करते हैं, ठीक। तो शाब्दिक जो होता है ये भाषा प्रवाहिता को इंगित करता है, चर इसका भाषा प्रवाहिता होती है। लिखित का, लिखित का जो है संज्ञानात्मक क्षमता होती है। संकेत का सामाजिक सांस्कृतिक कारक होता है, हर एक सामाजिक सांस्कृतिक स्थानों पर अलग-अलग संकेतों के अर्थ होते हैं, ठीक है। तो सामाजिक सांस्कृतिक कारक और दैहिक हाव भाव ये अंतर्निहित अर्थ, जो दैहिक हाव भाव होते हैं उनके अंतर्निहित कोई अर्थ होता है, है ना। तो दो चार एक तीन इसका उत्तर होगा बी। हमारे बहुत से निर्णय परिस्थिति के अप्रासंगिक पक्षों से प्रभावित होते हैं। उदाहरणार्थ वह सुनिश्चित ढंग जिसमें कोई मुद्दा प्रस्तुत किया जाता है अप्रासंगिक पक्षों से प्रभावित होते हैं। यह गोचर क्या कहलाता है? गढ़न के रूप में। हमारे बहुत से निर्णय परिस्थिति के अप्रासंगिक पक्षों से प्रभावित होते हैं।
तो इसको गढ़न के रूप में देखते हैं। गढ़न के तहत हमारे बहुत से निर्णय परिस्थिति के अप्रासंगिक पक्षों से प्रभावित होते हैं। जब कोई व्यक्ति किसी निर्णय के वांछित लक्ष्य के बारे में काफी कम जानता हो और जब निर्णय के विकल्प अस्पष्ट हों तो ऐसी परिस्थिति कहलाती है संदिग्ध। जब कोई व्यक्ति किसी निर्णय के वांछित लक्ष्य के बारे में काफी कम जानता हो और जब निर्णय के विकल्प अस्पष्ट अस्पष्ट हों तो ऐसी परिस्थिति संदिग्ध कहलाती है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन समूह निर्णय लेने की विशेषता नहीं है? सी इसका उत्तर होगा सदस्य कार्यकुशल होते हैं, यह समूह निर्णय लेने की विशेषता नहीं है। बाकी सदस्य विचारों की वर्धित विविधता प्रस्तुत करते हैं, सदस्य प्रभावकारी होते हैं, सदस्य समाधान की वर्धित स्वीकृति की ओर ले आते हैं, ये सब समूह निर्णय लेने की विशेषताएँ हैं, ठीक है। समूह के सभी सदस्य कार्यकुशल होते हैं, यह समूह निर्णय लेने की विशेषता नहीं है। निर्णय लेने में निर्णायक कथनों को जाना जाता है स्वतः शोध के रूप में, ठीक है। ए इसका उत्तर होगा निर्णय लेने में निर्णायक कथन जो होते हैं उनको स्वतः शोध के रूप में जाना जाता है। निम्नलिखित में से कौन एक अवाचिक संप्रेषण सहायक का उदाहरण है? तो ए इसका उत्तर होगा चाक्षुष संपर्क, जो आँखों के द्वारा संपर्क होता है वो अवाचिक, मतलब बिना बोले जो संप्रेषण कम्युनिकेशन होता है उसका उदाहरण है। संप्रेषण की प्रक्रिया में कूट लेखन से क्या तात्पर्य है? कूट लेखन बी इसका उत्तर होगा संकेतों को तंत्रिकी आवेगों में परिवर्तित करना, यही संप्रेषण की प्रक्रिया में कूट लेखन से तात्पर्य है। संकेतों को तंत्रिकी आवेगों में परिवर्तित करना। संप्रेषण के संबंध में संदर्भ किसे कहते हैं? संप्रेषण के संबंध में संदर्भ किसे कहते हैं? प्रभावी बातचीत, वार्तालाप के लिए भौतिक एवं मनोवैज्ञानिक वातावरण, संदेश ग्रहण में बाधा या फिर संदेश के प्रति मौखिक एवं अवाचिक प्रक्रियाएँ। बी इसका उत्तर होगा वार्तालाप के लिए भौतिक एवं मनोवैज्ञानिक वातावरण, ठीक, ये संदर्भ किस कहते हैं संप्रेषण के संबंध में। बिलो निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन ए दिया है, कारण दिया है। अंतर्वैयक्तिक व्यवहार अधिकांशतः आंतरिक आवश्यकताओं द्वारा प्रेरित होते हैं, लोग एक दूसरे से भी व्यवहार आगे बढ़ाते हैं। तो दोनों ही सही हैं और आर ए का सही व्याख्या भी करता है, लोग एक दूसरे से भी व्यवहार आगे बढ़ाते हैं। तो अंतर्वैयक्तिक व्यवहार अधिकांशतः आंतरिक आवश्यकताओं द्वारा प्रेरित होते हैं। इसका ए उत्तर होगा। पेल्ज प्रभाव स्पष्ट करता है, क्या स्पष्ट करता है? डी इसका उत्तर होगा उपयुक्त उपरिगामी प्रभाव के साथ संयुक्त वरिष्ठों की समवर्तिता को।
उपयुक्त उपरिगामी प्रभाव के साथ संयुक्त वरिष्ठों की समर्थता को पेल्ज प्रभाव स्पष्ट करता है। निम्नलिखित अगर इसको समझ नहीं आएगा दोस्तों तो रट लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि
कम समय में तैयार करना है तो कुछ भी करके तैयार तो करना पड़ेगा। निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। कथन दिया है, कारण दिया है। संप्रेषण के नियामक नियम हमें यह बताते हैं कि हमें क्या करना और क्या नहीं करना चाहिए। बिल्कुल संप्रेषण में अंतःक्रियाओं की संरचना और समन्वय आवश्यक है, दोनों ही सही है, लेकिन आर ए का सही कारण नहीं है, सही कारण भी है, ठीक है ना। हमें क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, संप्रेषण के जो नियम हैं वो बताते हैं, और संप्रेषण में अंतःक्रियाओं की संरचना और समन्वयन दोनों आवश्यक है, तो ये ए और आर दोनों सही हैं और आर ए का सही स्पष्टीकरण है, ठीक है। अब नकारात्मक निजी व्यवहार दिए हैं, इनका कारण दिए हैं, ठीक है ना। गले के पीछे एक हाथ रखना, ये सभी दोस्तों देखिए चारों जो दिए हैं, गले के पीछे हाथ रखना, आंखें सिकोड़ना, नाक सहलाना, चश्मा उतार कर नीचे रखना, ये सब नकारात्मक निजी व्यवहार आप लोगों ने भी किया होगा, करते होंगे, इसलिए ये समझ सकते हैं, बहुत ही आसान प्रश्न है ये। गले के पीछे जब आप एक हाथ रखते हैं तो ये एक प्रकार से असहमति को दर्शाते हैं, आप असहमति बताते हैं। आंखें सिकोड़ने का अर्थ होता है अस्वीकृति व्यक्त करना किसी चीज के प्रति। नाक सहलाते हैं तो इसका मतलब अतिशयोक्ति, कोई बहुत अतिशयोक्ति बात कर दे तो आप नाक सहलाते हैं व्यंग्य रूप में, ठीक है ना। और चश्मा उतार कर दे नीचे रखना मतलब नहीं सुन रहे हैं, सुन ही नहीं रहे हैं, चश्मा उतार दिए नीचे रख दिए, ठीक। तो इसका कौन सा उत्तर होगा? ए इसका उत्तर होगा चार तीन दो एक। गले के पीछे एक हाथ रखना मतलब असहमति व्यक्त करना, आंखें सिकोड़ना मतलब अस्वीकृति व्यक्त करना, नाक सहलाना मतलब अतिशयोक्ति, और चश्मा उतार कर नीचे रखना मतलब नहीं सुन रहे हैं। दूसरे लोगों की तुलना के आधार पर हमारी राय और योग्यताओं के मूल्यांकन की प्रवृत्ति और जो हमारे समान है उनके तुलना करने की पसंदगी जानी जाती है सामाजिक तुलना सिद्धांत के रूप में, ठीक है। हमारी दूसरों लोगों की तुलना के आधार पर हमारी राय और योग्यताओं के मूल्यांकन की प्रवृत्ति और जो हमारे समान है उनके तुलना करने की पसंदगी सामाजिक तुलना सिद्धांत के रूप में जानी जाती है। अच्छे श्रोता बनने के लिए जो दो कौशल संबंधित हैं वे कौन-कौन से हैं? ध्यान देना और प्रतिपुष्टि प्रदान करना। अच्छा श्रोता, अच्छे श्रोता बनने के लिए क्या जरूरी है? ध्यान देना और प्रतिपुष्टि प्रदान करना, ठीक है। अर्थात जो बोल रहा है, वक्ता है, उसको एक प्रतिपुष्टि हो जाए कि हाँ आप उस, उसकी बातों पे ध्यान दे रहे हैं, ठीक। तो अच्छे श्रोता बनने के लिए ये दो कौशल संबंधित हैं। एक सक्रिय श्रोता द्वारा एक तकनीक जिसे प्रयोग में लाया जा सकता है वह कौन सी तकनीकी है? वक्ता के शब्दों को अन्य शब्दों में व्यक्त करना, यह तकनीकी प्रयोग में लाई जा सकती है अगर सक्रिय श्रोता है तो, ठीक है। तो सी है उसका उत्तर। निम्नलिखित में से कौन एक कमजोर तर्क देने और उसे किसी और के नाम पर आरोपित करने ताकि आप उसका खंडन कर सकें को स्पष्ट करता है?
तो इसको पुतला का तर्क कहते हैं, ठीक है ना। कमजोर तर्क दिया जाता है और उसे किसी और के नाम पर आरोपित किया जाता है ताकि आप उसका खंडन कर सकें, तो इसे पुतला का तर्क कहते हैं। संदेश क्या होता है? यह एक सुस्पष्ट संकेत होता है जो कोलाहल स्तर से ऊपर होता है, ठीक है ना, कोलाहल स्तर से ऊपर होता है, यह संदेश होता है। ए इसका उत्तर होगा। मानवीय संप्रेषण प्रक्रिया के कुछ अंग नीचे दिए गए हैं। संप्रेषण प्रक्रिया में घटाने वाले सही क्रम को चुनिए, अर्थात ऊपर से नीचे वाले क्रम में, ठीक है। पुनर्निवेश दिया है, संदेश दिया है, कोलाहल दिया है। तो अभी हमने बताया संदेश जो है एक कोलाहल स्तर से ऊपर होता है ना, तो संदेश सबसे पहले होगा, फिर कोलाहल, फिर पुनर्निवेश, अर्थात सबसे नीचे पुनर्निवेश, फिर कोलाहल, फिर सबसे ऊपर संदेश, ठीक। तो इस चूंकि घटने वाले अर्थात घटते हुए क्रम में देना है, तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? सी, टू थ्री वन। निम्नलिखित में से कौन हमारे अंतर्निहित व्यवबोधों को स्पष्ट करता है जो लोगों के व्यवहार की व्याख्या करने का ध्यान रखता है और जो दूसरों से संप्रेषण करने के समुचित तरीकों को स्पष्ट करता है? डी, संप्रेषण प्रतिरूप। संप्रेषण संप्रेषण प्रतिरूप क्या करता है? हमारे अंतर्निहित व्यवबोधों को स्पष्ट करता है जो लोगों के व्यवहार की व्याख्या करने का ध्यान रखता है और जो दूसरों से संप्रेषण करने के समुचित तरीकों को स्पष्ट करता है। अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण में नीतिशास्त्र यह क्या है? विचारने योग्य है, ठीक है ना, नीतिशास्त्र विचारने योग्य है। चार ऑप्शन दिए हैं, समझने में अवरोध को बढ़ाता है, गलत। ईमानदारी के रास्ते में बाधा उत्पन्न करता है, गलत, हो ही नहीं सकता। विचारने योग्य नहीं, ये भी गलत है। नीतिशास्त्र विचारने योग्य है, हमेशा विचारणीय है, तो डी इसका उत्तर होगा। प्रभावी श्रवण समावेश करता है अपने संदेश की समझ की पुष्टिकरण को, अर्थात जो संदेश दिया जा रहा है उसको हमने समझ लिया, उसकी पुष्टि करना ही प्रभावी श्रवण को समावेश करता है, तो डी इसका उत्तर होगा। निर्णय निर्माण में त्रुटियाँ इस कारण होती हैं क्योंकि हम निर्णय निर्माण स्वतः शोध का उपयोग उस सीमा से परे करते हैं जिनके लिए उन्हें बनाया गया है, ठीक। हम निर्णय निर्माण स्वतः शोध का उपयोग उस सीमा से परे करते हैं जिनके लिए उन्हें बनाया गया है। सी इसका उत्तर होगा। निर्णय लेने में किसी न्यायादर्श का निर्णय समानता और यादृच्छिक लगने वाले रूप में करना कहलाता है प्रतिनिधिक स्वतः शोध। निर्णय लेने में किसी न्यादर्श का निर्णय समानता और यादृच्छिक लगने वाले रूप में करना कहलाता है प्रतिनिधिक स्वतः शोध। क्रियाओं, परिणामों और आनुषंगिकताओं की धारणा जो किसी विशिष्ट विकल्प से संबंधित हो को जाना जाता है निर्णय खांचे के रूप में, डिसीजन फ्रेमिंग के रूप में जाना जाता है। क्रियाओं, परिणामों और आनुषंगिकताओं की धारणा को जो किसी विशिष्ट विकल्प से संबंधित हो उसको निर्णय खांचे के रूप में जाना जाता है।
किसी प्रबंधक के निर्णय लेने की प्रक्रिया के चरण निम्नलिखित हैं, उन्हें सही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। यहाँ प्रक्रिया दी हुई है, समस्या को परिभाषित करना, प्रतिबंधक तत्वों को पहचानना, संभावित विकल्प का विकास करना, एक नियंत्रित एवं मूल्यांकन तंत्र को स्थापित करना। उस दिन हमने आपको बताया था पहले वाले वीडियो में। सबसे पहले क्या करेंगे, प्रतिबंधक तत्वों को पहचानेंगे, अर्थात समस्या को पहचानेंगे, फिर समस्या को परिभाषित करेंगे, फिर संभावित विकल्प का विकास करेंगे, उसके बाद मूल्यांकन करेंगे, अर्थात एक नियंत्रित एवं मूल्यांकन तंत्र को स्थापित करेंगे। तो दो एक तीन चार बीस का उत्तर होगा। निर्णय लेने की एक संख्यात्मक तकनीकी जो निर्णय पथों के संपूर्ण संभावित विकल्प दर्शाती है कि संख्यात्मक तकनीकी वो डेल्फी तकनीकी है। याद रखिएगा, निर्णय लेने की संख्यात्मक तकनीकी डेल्फी तकनीक है, ठीक है। निम्नलिखित में से एक को छोड़कर सभी एक मैनेजर या प्रबंधक को प्रभावी निर्णय लेने के वातावरण बनाने की प्रमुख कौशलपूर्ण योजना है। निम्नलिखित में से एक को छोड़कर सभी एक मैनेजर या प्रबंधक को प्रभावी निर्णय लेने के वातावरण बनाने की प्रमुख कौशलपूर्ण योजना है। इनमें से कौन नहीं है? तो नई बातों को करने के लिए तैयार रहना, बाकी सब क्या है, दूसरों को निर्णय लेने के लिए प्रोत्साहित करना, पूर्ण रूप से केवल अपने ऊपर ही निर्भर रहना, गुणात्मक सूचना के महत्व को पहचानना। इसका दोस्तों एक्चुअल में सी उत्तर होगा, ठीक है ना, सी उत्तर होगा, पूर्ण रूप से केवल अपने ऊपर निर्भर रहना। ये इसको छोड़कर बाकी तीनों प्रमुख कौशलपूर्ण योजनाएँ हैं, ठीक है, ये सी होगा इसका उत्तर, सी कर लीजिएगा, ठीक है। अर्थात पूर्ण रूप से केवल अपने ऊपर ही निर्भर नहीं रहना है, बाकी तीनों ही प्रबंधक को प्रभावी निर्णय लेने के वातावरण बनाने की प्रमुख कौशलपूर्ण योजनाएँ हैं। एक ऐसा सामूहिक प्रयास जो वैकल्पिक विचार उत्पन्न कर एक प्रबंधक को समस्या का समाधान करने में सहायता करता है, क्या कहलाता है? नामिक समूह तकनीक। एक ऐसा सामूहिक प्रयास है नामिक समूह तकनीक जो वैकल्पिक विचार उत्पन्न कर एक प्रबंधक को समस्या का समाधान करने में सहायता करता है, नामिक समूह तकनीक कहलाता है। विकल्प, वैकल्पिक विचार या नामिक विचार जो प्रस्तुत करता है। इस गद्यांश के लेखक ने, सॉरी, गद्यांश का एक पार्ट आ गया था उसमें, निम्नलिखित में से कौन असत्य है? अंतर्वैयक्तिक कौशल विकसित होते हैं अनुकरण द्वारा, सविराम दंड द्वारा, तादात्मीकरण द्वारा या फिर आत्मसातीकरण द्वारा। तो इसमें कौन असत्य है आपको चुनना है, तो अनुकरण द्वारा सही है, तादात्मीकरण द्वारा सही है, आत्मसात करने के द्वारा यह भी सही है। अंतर्वैयक्तिक कौशल सविराम दंड द्वारा नहीं जो है, अर्थात आप दंड देते रहो तो उससे अंतर्वैयक्तिक कौशल विकसित नहीं होते हैं, ठीक। तो इसका बी उत्तर होगा। निम्नलिखित में से कौन संप्रेषण में गृहीता की कमजोर प्रकार की रुकावट है?
अस्पष्टता, शब्दजाल, समय या पूर्वाग्रह, पढ़ चुके हैं इसको तो पूर्वाग्रह इसका उत्तर होगा डी। निम्नलिखित में से कौन संकेत असौहार्दपूर्ण समझा जा जाता है? किसी के हाथ को अपने हाथ में लेना, घूरना, दृष्टि संपर्क या मुस्कुराना। तो असौहार्दपूर्ण इसमें से कौन लग रहा है? सीधी सी बात है, बी लग रहा है, घूरना इसका उत्तर होगा। निम्नलिखित में से कौन अंतर्वैयक्तिक संबंधों के निर्माण में समस्या उत्पन्न कर सकता है? शर्मीलापन। निम्नलिखित कथनों पर विचार कर लोग और उनकी समस्याएँ विलक्षण होती हैं, ये तो हो चुका है, इसका बी उत्तर होगा। ए और आर दोनों सही हैं, किंतु आर ए का सही स्पष्टीकरण है। संबंधों की संरचना संबंधित है। अगला है, संबंधों की संरचना संबंधित है, अभिप्रेरणा से संबंधित है संबंधों की संरचना, ठीक है। निम्नलिखित कारणों में से कौन आगे झुकने के धनात्मक व्यक्तिक, आप जानते हैं सी हो चुका है एकाग्रता, इसका उत्तर होगा। नृत्य अत्यंत परिष्कृत और कलात्मक स्वरूप है अशाब्दिक संप्रेषण का। नृत्य के द्वारा अशाब्दिक संप्रेषण किया जाता है, ठीक है ना। इसमें भाव, शरीर की भाव भंगिमाओं पर आधारित अशाब्दिक संप्रेषण का अत्यंत परिष्कृत और कलात्मक स्वरूप यह है। इसके द्वारा विभिन्न प्रकार के भाव भंगिमाओं द्वारा अपनी बातों को रखा जाता है। अंतर्वक्तिक कौशल के लिए आवश्यक है, क्या आवश्यक है? डी, व्यक्ति किसी भी भाषा में प्रभावशाली ढंग से संप्रेषण कर सके, यह अंतर्वैयक्तिक कौशल के लिए आवश्यक है, ठीक है। अर्थात व्यक्ति किसी भी भाषा में प्रभावशाली ढंग से संप्रेषण कर सके। अंतर्वैयक्तिक कौशल में निम्नलिखित में से कौन सुसंगत नहीं है? अंतर्वैयक्तिक कौशल में निम्नलिखित में से कौन सुसंगत नहीं है? सकारात्मक अभिवृत्ति, सुनने की तत्परता, संवेगों के प्रबंधन की योग्यता, सहयोगियों की अभिप्राय पर अभिप्राय पर संदेह। तो यही बी इसका गलत होगा, सुसंगत है नहीं है, बाकी सब सुसंगत है, है ना। संप्रेषण के प्रक्रम में प्रथम चरण है कूट संकेतन, अभी आपने देखा था इसको। तो किसी संगठन में संप्रेषण जो प्रकार एवं स्तरों से परे जाता है वह क्या कहलाता है? विकर्ण, विकर्णी संप्रेषण के रूप में। यह भी प्रश्न हो चुका था। जब कोई निष्कर्ष प्रायः अव्यक्त या व्यक्त रूप में एक संभाव्यता कथन के रूप में अभिव्यक्त किया जाता है तो यह संदर्भित करता है आगमनात्मक तर्कणा। जब कोई निष्कर्ष अव्यक्त या व्यक्त रूप में एक संभाव्यता कथन के रूप में, संभावित जो कथन के रूप में अभिव्यक्त किया जाता है वो आगमनात्मक तर्कणा को दर्शाता है। निम्नलिखित में से कौन सी संज्ञानात्मक प्रक्रिया उस समय घटित होती है जब व्यक्ति कलात्मक, साहित्यिक, वैज्ञानिक अथवा व्यवहारिक समस्याओं के विभिन्न संभावित समाधानों पर स्वतंत्र रूप से विचार करता है? अपसारी चिंतन इसका होगा उत्तर। ठीक है।
दो तीन बार, चार बार पढ़ लेंगे तो ये दिमाग में आ जाएगा, एग्जाम में कर लेंगे। मौखिक संप्रेषण में सबसे अधिक महत्वपूर्ण होता है कि आप इसे कैसे कहते हैं। मौखिक संप्रेषण जो होता है उसमें सबसे अधिक महत्वपूर्ण बात क्या होती है, आप इसे कैसे कह रहे हैं, ठीक है। मौखिक संप्रेषण में सबसे महत्वपूर्ण बाधा क्या है? खराब श्रवण, विनम्रता, रुचि या एकाग्रता। मौखिक संप्रेषण में सबसे महत्वपूर्ण बाधा खराब श्रवण है, ठीक है। मौखिक संप्रेषण की प्रभावशीलता वक्ता की योग्यता पर निर्भर करती है। सरल भाषा प्रयोग की, लंबे वाक्य प्रयोग की, विदेशी शब्द प्रयोग की या जटिल शब्द प्रयोग, तो मौखिक संप्रेषण में सरल भाषा का प्रयोग करना चाहिए। अपने सहयोगियों एवं अधीनस्थों के बीच संवाद स्थापित करने का सर्वोत्तम विकल्प क्या है? अनौपचारिक अंतःसंचार। अनौपचारिक संबंध बना करके अधीनस्थों और सहयोगियों से संवाद स्थापित किया जा सकता है, जो कि सर्वोत्तम विकल्प होता है। अधोलिखित में से किस प्रकार से संप्रेषण में नेतृत्व भूमिकाओं की उत्पत्ति सर्वप्रथम होती है? लघु समूह संप्रेषण, ठीक है, बाकी सब नहीं। अंतर्वैयक्तिक, द्विकीय संप्रेषण, आभासी यथार्थ संप्रेषण न होकर के लघु समूह संप्रेषण होगा, ठीक है। संप्रेषण नेतृत्व की भूमिकाओं की उत्पत्ति सर्वप्रथम लघु समूह संप्रेषण में होती है। टेलीफोन द्वारा संप्रेषण उदाहरण है रेखीय संप्रेषण का, अरेखीय संप्रेषण का, वर्तुल संप्रेषण का या फिर यांत्रिक संप्रेषण का। तो यांत्रिक संप्रेषण का उदाहरण है टेलीफोन द्वारा संप्रेषण। टेलीफोन द्वारा जो कम्युनिकेशन होता है वो यांत्रिक संप्रेषण का उदाहरण है। अपने सहकर्मियों के साथ वार्तालाप के दौरान साधारणतः आप क्या करते हैं? गंभीर रहते हैं, मुस्कुराते हैं, उनके विचारों के समर्थन मुस्कुराते हैं या सही समय पर मुस्कुराते हैं? तो सही समय पर मुस्कुराते हैं, ठीक है। वार्तालाप के विषय के हिसाब से प्रतिक्रिया देनी चाहिए। इसमें लिखा है उत्तर में, अपने सहकर्मी के साथ वार्तालाप में वार्तालाप का जैसा विषय हो उसके हिसाब से प्रतिक्रिया देनी चाहिए, अर्थात सही समय पर मुस्कुराहट होनी चाहिए, ठीक है। संचार का वह साधन जो बहुत सारे आदाताओं को एक स्रोत से एक साथ सूचना प्रसारित करता है वो क्या कहलाता है? अंतः समूह संप्रेषण। संचार का वह साधन जो बहुत सारे आदाताओं को एक स्रोत से एक साथ सूचना प्रसारित करता है, तो इसको अंतः समूह संप्रेषण कहते हैं। बहुत सारे आदाताओं को एक स्रोत से एक साथ सूचना प्रेषित करना। कक्षा में संप्रेषण को सामान्यतः समझा जा सक, समझा जाता है, जो कक्षा में क्लास में जो संप्रेषण कम्युनिकेशन होता है उसको सामान्यतः समझा जा समझा जाता है, संज्ञानात्मक क्षमता समझा जाता है। तो अभी ये प्रश्न पीसीएस मेंस में पूछ लिया था, सिलेबस के बाहर का था, तो उसका उत्तर बी होगा, संज्ञानात्मक समझा जाता है, ठीक है। एक वर्तुल संप्रेषण में संकूटक कूट भंजक हो जाता है, जहां वह होता है स्रोत समूह। एक वर्तुल संप्रेषण में संकूटक कूट भंजक हो जाता है, जहां वहां होता है स्रोत समूह, ठीक है। कोई अधिकारी मीटिंग के दौरान अपनी लेखनी मेज पर पटक कर प्रकट करता है, क्या प्रकट करता है? उसके क्रोध को, है ना।
किसी व्यक्ति में दूसरे के साथ काम करने का सर्वाधिक महत्वपूर्ण अंतर्वैयक्तिक कौशल है योग्यता। किसी व्यक्ति में दूसरे के साथ काम करने की सर्वाधिक महत्वपूर्ण अंतर्वैयक्तिक कौशल क्या है? योग्यता होनी चाहिए, ठीक है। निर्णयन से संबंधित समस्याएँ क्या हैं? भय, उम्मीदों से भय, भय एवं झूठी आशा, और उपयुक्त में से कोई नहीं। तो भय एवं झूठी आशा निर्णयन से संबंधित समस्याएँ हैं। आप एक बड़े व्यवसाय वर्ग के निदेशक मंडल के सदस्य हैं। किसी विशेष मुद्दे पर आप मंडल के निर्णय से सहमत नहीं हैं। आप क्या करेंगे? आप क्या करेंगे? सबसे सही उत्तर इसमें यही है कि मंडल के समक्ष अपना दृष्टिकोण उनके विचार हेतु रखेंगे। बाकी तीनों उतने संगत नहीं है, उतने सुसंगत नहीं है जितना कि यह है। जो सबसे अप्रोप्रिएट हो उसमें ऐसे प्रश्नों में आपको उसको लगाना होता है। तो सबसे सही यही है कि मंडल के समक्ष अपना दृष्टिकोण उनके विचार हेतु रखा जाए। समस्या समाधान का एक ऐसा नियम अथवा प्रक्रिया जिसका यदि क्रमशः अनुसरण किया जाए तो यह सुनिश्चित कर देता है कि सही समाधान मिल जाएगा। क्या कहलाता है? कलन विधि। एक बार फिर पढ़ देता हूं, समस्या समाधान का ऐसा नियम अथवा प्रक्रिया जिसका यदि अनुसरण किया जाए तो यह सुनिश्चित कर देता है कि सही समाधान मिल जाएगा, कलन विधि कहलाता है। यह अनुभव करने की अयोग्यता की समस्या का समाधान किसी परिचित वस्तु का असाधारण तरीके से उपयोग द्वारा हो सकता है। क्या कहलाता है? प्रक्रियात्मक स्थिरता के कारण। ठीक है ना, किसके कारण? प्रक्रियात्मक स्थिरता के कारण किसी समस्या के समाधान के लिए किसी परिचित वस्तुओं के नए प्रयोगों को समझ पाने की अक्षमता है। तथ्य सामग्री और निष्कर्ष के बीच मानसिक संयोजन क्या कहलाता है? अनुमान लगाना। बी, तथ्य सामग्री और निष्कर्ष के बीच मानसिक संयोजन अनुमान लगाना कहलाता है। अर्थात जो तथ्य हमारे हमें प्राप्त होते हैं उनके आधार पर जो हम निष्कर्ष निकालते हैं मानसिक संयोजन कहते हैं उसको। ठीक, चयनों को संकुचित करने में प्रयुक्त प्रविधियों की प्रक्रिया कहलाती है निर्णय लेना। चयनों को संकुचित करने में प्रयुक्त प्रविधियां निर्णय लेना कहलाती हैं। संचार में सबसे महत्वपूर्ण शब्द क्या है? तुम और मैं, वह और वे, तुम और हम, मैं और वे। तो संचार में सबसे महत्वपूर्ण शब्द तुम और हम है। ठीक है, क्योंकि संचार दो व्यक्तियों या दो समूहों अथवा एक व्यक्ति और समूह के मध्य भी हो सकता है। अशाब, जैसे एक उदाहरण भी यहाँ पर दिया है कि एक आईपीएस के निलंबन पर आईपी आईपीएस संगठन द्वारा यह सूचना प्रेषित करना कि हम तुम्हारे साथ हैं। ठीक है, अशाब्दिक संचार में निहित है क्या? भाव भंगिमा, देह मुद्राएँ एवं भावात्मक अभिव्यक्ति। बाकी सब में जैसे मुखी अभिव्यक्ति ये अशाब्दिक नहीं है, लहजा ये अशाब्दिक नहीं है, शाब्दिक है लहजा। ठीक है ना, न्यूनतम शाब्दिक, मौन, मुखी अभिव्यक्ति, देह भाषा, लहजा एवं सब में कोई ना कोई जो है शाब्दिक संचार है, जबकि भाव भंगिमा, देह मुद्राएँ, भावात्मक अभिव्यक्ति ये सब जो है अशाब्दिक संचार में निहित है।
अंतर्वैयक्तिक संबंधों में किसमें अधिक समय लगता है? आदान प्रदान में, संचार में, संव्यवहार में या विश्वास बनने में? तो सबसे अधिक समय विश्वास बनने में ही लगता है। निम्नलिखित में से कौन द्वंद्व समाधान की अस्वस्थ अनुक्रिया है? द्वंद्व समाधान की या संघर्ष समाधान की अस्वस्थ अनुक्रिया कौन सी है? इनमें से समझौता पाने की अक्षमता, समझौता करा पाने की जो अक्षमता होती है वो सबसे अस्वस्थ अनुक्रिया है। बाकी महत्वपूर्ण मामलों को पहचानना, अनुक्रिया करना सही है। भूलने या विस्मित करने और क्षमा करने की तत्परता ये भी बहुत सही है। या विश्वास की दोनों पक्षों के हितों की रक्षा की जा सकती है, ये भी सही। तो आपको यह ऑप्शन से ही उत्तर ऐसे प्रश्नों में तो पता चल जाएगा। निम्नलिखित में से किसका प्रयोग अंतर्वैयक्तिक संबंधन व्यक्त करने में नहीं किया जाता है? किसका प्रयोग अंतर्वैयक्तिक संबंधन व्यक्त करने में नहीं किया जाता है? जीवन कौशल का। जीवन कौशल एक व्यक्तिनिष्ठ अवधारणा हो गई, व्यक्तिगत हो गई, बाकी सब अंतर्वैयक्तिक संबंध व्यक्त करने में किया जाते हैं, किए जाते हैं, ठीक। साइमन द्वारा प्रस्तावित निर्णय लेने की प्रक्रियाओं में से निम्नलिखित में से विषम प्रक्रिया बताइए। साइमन के द्वारा प्रस्तावित निर्णय लेने की प्रक्रियाओं में से तादात्म्यीकरण क्रिया एक विषम प्रक्रिया है। डी इसका उत्तर होगा। बाकी विषम, बाकी सब ठीक, बुद्धिपूर्ण क्रिया, विकल्प क्रिया, चयन क्रिया, ये सब सही है, लेकिन तादात्म्यीकरण क्रिया एक विषम प्रक्रिया है। अधोलिखित अधोलिखित में से कौन निर्णय प्रक्रिया का अंतिम चरण है? निर्णय प्रक्रिया का अंतिम चरण कौन सा है? बी इसका उत्तर होगा मूल्यांकन। मैंने पहले वाले वीडियो में बताया था निर्णय के बारे में सारी तथ्यों को। समस्या की पहचान सबसे पहला चरण है, फिर विकल्प का चयन करना द्वितीय चरण है, फिर निर्णय मानदंड की पहचान करना है तृतीय चरण, और निर्णय की प्रभाविकता का मूल्यांकन करना यह अंतिम चरण है। तर्कणा के स्थापित नियमों के विपरीत निर्णयन प्रक्रिया में क्या निहित है? अनिश्चितता। किसी समस्या के समाधान तक पहुँचने की क्रिया तक विभिन्न प्रकार के तर्क, केस स्टडी तथा नियमों का अनुपालन किया जाता है। इसके विपरीत की स्थिति को क्या कहते हैं? अनिश्चितता कहते हैं। सहज ज्ञान निर्णय क्या है? अनुभव, भावनाओं और संचित फैसलों पर आधारित निर्णय है। सहज ज्ञान निर्णय अनुभव जो सहज ज्ञान हो जाता है, भावनाओं और संचित फैसलों पर आधारित निर्णय। एक सुपरिभाषित समस्या में अधोलिखित विशेषताएँ होती हैं। कौन कौन सी? प्रारंभिक अवस्था, लक्ष्य अवस्था, संकारक और नियंत्रक। बी। समस्या समाधान के त्रिप्रक्रम आगम के अनुसार निम्न में से कौन अंतर्दृष्टि का एक प्रकार नहीं है? सी इसका उत्तर होगा चयनात्मक भंडारण अंतर्दृष्टि का एक प्रकार नहीं, बाकी चयनात्मक कूट संकेतन, चयनात्मक तुलना, चयनात्मक संयुक्ति ये अंतर्दृष्टि का एक प्रकार है, लेकिन चयनात्मक भंडारण ये अंतर्दृष्टि का एक प्रकार नहीं है। ठीक।
समस्या समाधान के त्रिप्रक्रम आगम के अनुसार चयनात्मक भंडारण अंतर्दृष्टि का एक प्रकार नहीं है। शेष विकल्प त्रिप्रक्रम आगम के अंतर्दृष्टि से सम्मिलित हैं। तो दोस्तों ये रहे जितने प्रश्न अभी तक पूछे गए हैं, वो सभी प्रश्नों को हमने उनका उत्तर यहाँ पर बोल दिया कि समय नहीं है, इनको एक एक टॉपिक में जो है दो दो तीन तीन लेक्चर हो जाएँगे, इसलिए जो है आप सही रहेगा, मैं पीडीएफ दे दे रहा हूँ, वहाँ से आप पढ़ लीजिए और अगर समझ में ना आए तो रट लीजिए, ठीक है ना, क्योंकि क्वेश्चंस आप देख रहे हैं कि रिपीट भी हो रहे हैं और समझने में भी आसानी है क्योंकि व्यवहारिक हैं, इसलिए समझ भी सकते हैं। तो
सक्षमता, संबद्धता और स्वायत्तता की मनोवैज्ञानिक आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए किन कौशलों के एक प्रभावी भंडार की आवश्यकता है? तो सक्षम, संबद्ध और स्वायत्त, ये तीन विशेषताएँ तभी इन आवश्यकताओं को पूरा किया जा सकता है जब अंतर्वैयक्तिक कौशल के सभी लक्षण विद्यमान हो, तो इसका डी वाला राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन सचेतन श्रवण में बाधा नहीं है? सचेतन श्रवण श्रवण जिसमें पूर्वाग्रह न हो, पूर्वाग्रह नहीं होगा तभी आप किसी की बात को बहुत ध्यान से सुन पाओगे। तो पूर्वाग्रह किस कारण उत्पन्न हो सकता है या भ्रम किस कारण उत्पन्न हो सकता है? पूर्व निर्णय, संदेश अतिभार, संदेश जटिलता कारण। इसका राइट आंसर बी होगा, तीन नेगलेक्ट कर देंगे तो। निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिरूप अंतर्व्यक्तिक संप्रेषण की गत्यात्मकता पर बल देता है? तो इसमें जो संव्यवहार प्रतिरूप है, क्योंकि आप कितना भी आपके अंदर संप्रेषण कौशल हो, लेकिन अगर संव्यवहार ही नहीं कर रहे हैं तो गति कैसे बढ़ेगी, संप्रेषण आगे कैसे बढ़ेगा? तो इसका सी वाला राइट आंसर है। अंतर्वैयक्तिक संघर्ष का सबसे अधिक उद्धृत स्रोत कौन सा है? संघर्ष की बात हो रही है, सीधी सी बात यहाँ पर कमजोर संप्रेषण आ जाएगी, बाकी तीनों सकारात्मक पक्ष हैं, तो बी वाला राइट आंसर होगा। संगठनों में अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? एक दक्ष संप्रेषण सदैव प्रभावी नहीं होता। हो सकता है कि कपिल शर्मा कोई बात कह रहे हों और बहुत प्रभावी है ढंग, एक व्यंग्यात्मक ढंग भी एक प्रभावी ढंग होता है अपनी बात को कहने का, लेकिन जरूरी नहीं कि हर व्यंग में आप हंसे ही, है ना। तो एक दक्ष संप्रेषण सदैव प्रभावी नहीं होता, ये सही है। हो सकता है आप हंसे, दूसरे को उसमें कुछ हँसी नजर ना आए। दूसरा है, एक प्रभावी संप्रेषण सदैव दक्ष नहीं होता। अब कोई ऐसी बात हो सकती है कि जो प्रभावी तो हो लेकिन दक्ष न हो। तो सामान्य ढंग से कोई कही गई बात हो जिसमें कोई व्यंग न हो, कोई मजाक न हो, फिर भी हो सकता है आपको उसमें कुछ मजाक नजर आए। कहते हैं ना सीरियस मजाक कर दिया इसने। तो दोनों ही सही है, एक और दो दोनों। समान समूह के सदस्यों के मध्य संप्रेषण है। समान समूह के सदस्यों के मध्य संप्रेषण क्या कहलाता है? पार्श्विक संप्रेषण कहलाता है, पहले ही पूछा जा चुका है। संप्रेषण प्रक्रिया में सूचना को जानबूझकर हेरफेर करना सूचना में क्या कहलाता है? तो निस्यंदन कहलाता है। ये भी रिपीटेड है। संप्रेषण प्रक्रिया में सूचना को जानबूझकर उसमें हेर फेर करना निस्यंदन कहलाता है। ठीक है, संचार प्रभावी होगा यदि यह तत्काल प्राप्त किया जाए तो यह प्रभावी होगा, धीरे और स्पष्ट रूप से दिया जाएगा तो उतना प्रभावी हो सकता है ना हो, क्योंकि उसमें अन्य जैसे पूर्व निर्णय आपने देख लिया, पूर्वाग्रह वाली चीजें आ जाए, तो इसका डी वाला राइट आंसर होगा। वह संप्रेषण जो किसी संगठन में समय बचाता है और समन्वय को सहज बनाता है कहलाता है पार्श्विक संप्रेषण। पहले भी इस पर चर्चा हो चुकी है। पारस्परिक लेन देन के रूप में संप्रेषण मॉडल के अनुसार लोगों के मध्य अंतःक्रिया क्या कहलाती है? सहकालिक अंतःक्रिया कहलाती है, अंतःक्रियात्मक अंतःक्रिया कहलाती है। तो पारस्परिक लेन देन के रूप में संप्रेषण मॉडल के अनुसार लोगों के मध्य अंतःक्रिया सहकालिक अंतःक्रियात्मक है। निम्नलिखित में से व्यवहार परिवर्तन को प्रभावित करने की आधारभूत प्रविधि कौन सी है? तो निम्नलिखित में से व्यवहार परिवर्तन को प्रभावित करने की आधारभूत प्रविधि कौन सी है जो आपको मैनेजमेंट में सिखाई जाती है? क्या सिखाया जाता है? कॉम्प्रिहेंशन, संप्रेषण आपको सिखाया जाता है। ए वाला राइट आंसर है। प्रतिपुष्टि, जानकारी देना प्रभावी रूप से व्यवहार के प्रबंधन एवं कार्यकुशलता को बढ़ाने में प्रयुक्त होता है। यह यह प्रकार है किसका? अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण का प्रकार है। प्रभावी समस्या समाधान का इष्टतम इष्टतम ढंग कौन सा है? प्रभावी समस्या समाधान का सबसे अच्छा तरीका कौन सा है? तो पारंपरिक एवं गैर पारंपरिक चिंतन को संतुलित कर करके समाधान करना किसी समस्या का। निर्णय लेने का उद्देश्य होना चाहिए, क्या होना चाहिए? सर्वश्रेष्ठ विकल्प का निर्धारण करना। निर्णय, अब देखिए निर्णय निर्णय में सबसे बड़ी बाधा क्या होती है? आपके पास एक से अधिक विकल्प होते हैं, उनमें जो सबसे अच्छा विकल्प हो उसी का निर्धारण करना इसका उद्देश्य होता है। तो बी वाला राइट आंसर है। विवाद सदैव समाज समाजित करता है या समाहित करता है किसको? मतभेद को। विवाद में क्या होगा हमेशा? प्रतिशोध हो ना हो, जुनून हो ना हो, क्रोध हो ना हो, मतभेद जरूर होगा। हो सकता है कि आप पति पत्नी हो, भाई भाई हो, किसी बात को लेकर मतभेद हो, ठीक है, तो उसमें भी विवाद, वो विवाद का एक रूप ही होगा। तो विवाद में मतभेद तो हमेशा रहेगा, ठीक है। इसके बाद मनभेद हो, प्रतिशोध हो, जुनून, क्रोध, ये सब बात की बातें हैं, ये हो भी सकती हैं, नहीं भी हो सकती हैं, लेकिन मतभेद जरूर होगा। सृजनात्मक समस्या समाधान संबंधित है किससे? तो अपसारी चिंतन संबंधित है, इसका फैलाव होता है। सृजनात्मक समस्या समाधान अपसारी चिंतन संबंधित है। समस्या समाधान में वर्तमान जानकारी को रूपांतरित किया जाता है आंतरिक मानसिक प्रतिनिधित्व में। समस्या समाधान में वर्तमान जानकारी को आंतरिक मानसिक प्रतिनिधित्व में रूपांतरित किया जाता है। निर्णय लेने के संदर्भ में कौन से या कौन से कथन सही है? तो मानवीय तार्किकता सीमित है, कोई भी व्यक्ति अभ्यास के माध्यम से अपने निर्णय लेने में सुधार कर सकता है। तो दोनों ही सही हैं, एक और दो दोनों सही हैं, तो सी वाला इसका राइट आंसर होगा, कोई भी परफेक्ट नहीं है। निर्णय लेने के संदर्भ में व्यक्तिगत संभाव्यताओं को आमतौर पर कहा जाता है आत्मनिष्ठ संभाव्यता कहलाती है। व्यक्तिगत संभाव्यताएं आत्मनिष्ठ संभाव्यता है। ये देखिए सीधे सीधे अर्थ जहां आपको मिल जाए वो तो आपको सोचना ही नहीं है उसमें। समस्या समाधान में सादृश्यता का उपयोग दर्शाता है, तो समस्या समाधान में सादृश्यता का उपयोग क्या दर्शाता है? तकनीकों का अनुप्रयोग जिनका उपयोग पिछली समान परिस्थितियों में किया गया था, इसको सादृश्यता, सादृश्य जैसा था वैसा। तो समस्या समाधान में सादृश्यता का उपयोग तकनीकों का अनुप्रयोग जिनका उपयोग पिछली समान परिस्थितियों में किया गया था उसको दर्शाता है। समस्या पर निद्रा एक प्रकार का है, क्या है? उद्भवन का। समस्या पर निद्रा क्या है? उद्भवन का एक प्रकार है। निम्नलिखित में से कौन सा एक पराभाषा पैरा लैंग्वेज में सम्मिलित नहीं है? तो मौखिक अंतःक्रिया ये परा लैंग्वेज में संबंधित नहीं है, बाकी आवाज गुणवत्ता, वाक गति, स्वरमान ये सभी आवाज, ये सभी भाषा संबंधित है। दो समांतर टीमों के बीच, अच्छा ये नहीं है कुछ, दो समांतर टीमों के बीच एक फुटबॉल मैच देखने के बाद एक व्यक्ति जोर देकर कहता है कि वह पहले से जानता था कि विशेष टीम जो विजेता टीम है जीतने वाली थी। यह किस चीज का उदाहरण है? तो यह पश्च दृष्टि अभिनीति का उदाहरण है। तो दो समांतर टीमों के बीच एक फुटबॉल मैच देखने के बाद एक व्यक्ति जोर देकर कहता है कि वह पहले से जानता था कि विशेष टीम जीतने वाली थी। यह पश्च दृष्टि अभिनीति का उदाहरण है, एक प्रकार का पूर्वाग्रह भी इसको कह सकते हैं, पूर्वाग्रह का एक प्रकार है ये। यदि कोई व्यक्ति किसी समस्या का समाधान अपने पूर्वानुभव के आधार पर करने का प्रयत्न करता है तो उसे कहा जाता है, इसको फिर से रिपीट कर दिया है, तो मानसिक विन्यास कहा, कहा जाता है इसको। निम्नलिखित में से कौन सा समस्या समाधान में विभाजित करो और जीतो रणनीति का एक संस्करण है? तो साधन साध्य विश्लेषण, ये विभाजित करो और जीतो रणनीति का एक संस्करण है। समस्या समाधान प्रक्रिया अनिवार्य रूप से एक भ्रमण है, किसका? तो समस्या परिक्षेत्र के माध्यम से। तो समस्या समाधान प्रक्रिया अनिवार्य रूप से एक समस्या परिक्षेत्र के माध्यम से एक भ्रमण है। इसमें समस्याओं से संबंधित सारे तथ्य, उनसे संबंधित सभी विकल्प, ये सभी समस्या परिक्षेत्र में आता है। तो इसके मध्य से होते हुए आपको समस्या समाधान में भ्रमण करना रहता है। निम्नलिखित में से समस्या समाधान तक पहुंचने के लिए इन सबसे होकर गुजरना पड़ता है। निम्नलिखित में से कौन सा किसी समस्या के समाधान हेतु चिंतन का तरीका नहीं है? तो एनाग्राम्स ये चिंतन का तरीका नहीं है, बाकी कलन विधि, प्रयास एवं त्रुटि, स्वतः शोध, ये सभी तरीके हैं।
क्या आपको काम करना पसंद है? यह किस तरह का उदाहरण है? खुले प्रश्न का, नकारात्मक प्रश्न का, बंद प्रश्न का या सकारात्मक प्रश्न का? तो आपको काम करना पसंद है या नहीं, या तो यस में जवाब दे सकते हैं या नो में जवाब दे सकते हैं। तो जिन प्रश्नों का आप यस या नो में जवाब दे सकते हैं वो बंद प्रश्न कहलाते हैं। तो बंद प्रश्न होगा, सी वाला राइट आंसर है। प्रेस विज्ञप्ति किस प्रकार का संचार है? तो यह सार्वजनिक प्रकार का संचार है, हर किसी के पास पहुँचने वाला, किसी एक के प्रति नहीं होता या किसी समूह के प्रति नहीं होता है। समूह निर्णय लेने में डेल्फी तकनीक की मुख्य विशेषता क्या है? फिर से डेल्फी तकनीक आ गई, लिखित संचार का तरीका है। निम्नलिखित में से कौन सा एक अंतर्वैयक्तिक पारस्परिक क्रिया का एक कौशल नहीं है? तो प्रशासनिक शक्ति ये अंतर्वैयक्तिक पारस्परिक क्रिया का कौशल नहीं है, बाकी सकारात्मक सोच, तदनुभूत शिष्टाचार। देखिए यहाँ पर इसके पहले वाले पेपर में आपने देखा संगठनात्मक शक्ति दे दिया था, यहाँ पे प्रशासनिक शक्ति दे दिया है, इतना ही अंतर आया है ऑप्शन में, बाकी सारी चीजें सेम हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक संदर्भ प्रेषक और प्राप्तकर्ता के बीच संबंध को दर्शाता है? एक संदर्भ प्रेषक और प्राप्तकर्ता के बीच, भेजने वाले और प्राप्त करने वाले के बीच संबंध को दर्शाता है, यह सामाजिक, ठीक है, सामाजिक संदर्भ। समाज में क्या क्रिया होती है? कोई संव्यवहार करता है, उस संव्यवहार के प्रतिपक्ष में एक और संव्यवहार अर्थात अंतःक्रिया होती है। तो अंतःक्रिया क्या होती है? समाज में होती है, तो एक सामाजिक अंतःक्रिया इसको कहते हैं। अभिनति का आशय अपने निर्णयों के प्रति आवश्यकता से अधिक आशावान होना, यह कहलाता है अति विश्वास। आवश्यकता से अधिक आशावान होना क्या कहलाता है? अतिविश्वास कहलाता है, ओवर कॉन्फिडेंस कहलाता है। निर्णय लेने में निम्नलिखित में से कौन सा एक रचनात्मक प्रक्रिया का चरण नहीं है? तो रचनात्मक प्रक्रिया का चरण कह रहा है, तो प्रस्ताव की पहचान ये रचनात्मक प्रक्रिया का चरण नहीं है, बल्कि सत्यापन, तैयारी और प्रदीपन ये सभी रचनात्मक प्रक्रिया के चरण हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक समूह निर्णय का एक विशेषता नहीं है? तो एक मस्तिष्क दो से बेहतर है, ये विशेषता नहीं है, बल्कि यह हम की भावना पे कार्य, अर्थात दो मस्तिष्क एक से बेटर है। जितने ज़्यादा मस्तिष्क उतना ज़्यादा अच्छा निर्णय हो सकता है, उससे उत, उतना ही ज़्यादा संगठन प्रभावी हो सकता है, इस बात पे आधारित होता है। तो संयुक्त जिम्मेदारी ये सही है, समूह के सदस्यों के बीच सक्रिय अन्योन्य क्रिया ये सही है, सभी सदस्यों के बीच सहमति मतैक्य ये सही है, बी वाला राइट आंसर है इसका। दो चित्रीय तकनीकें जो सांकेतिक आंकड़ों के निरूपण के लिए प्रयुक्त की जा सकती हैं वो कौन सी हैं? दंड चित्र और पाई चित्र।
निम्नलिखित में से कौन सा एक ड्रेस कोड संचार का उदाहरण है? तो अशाब्दिक। ड्रेस कोड क्या है? अशाब्दिक संचार का उदाहरण है। उसमें कुछ बोलता तो है नहीं ना वो। किस संचार में एक भावनात्मक अपील है? तो अंतर्वैयक्तिक संचार में एक भावनात्मक अपील होती है। निम्नलिखित में से कौन सा एक समस्या समाधान करने वाले की विशेषताओं से संबंधित नहीं है? तो समाधान के पदों की सामान्यता, ये समस्या समाधान करने वाले की विशेषताओं से संबंधित नहीं है। बाकी अभिप्रेरणा कारक कौन सी चीज़ें उसको प्रभावित करती हैं, विन्यास चर, पूर्व अनुभव और अभ्यास, ये सभी मदद करते हैं उसको निर्णय लेने में या फिर उसको भ्रमित करते हैं। तो ये सभी तो हैं संबंधित, लेकिन समाधान के पदों की सामान्यता इससे संबंधित नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सी एक प्रभावी संचार में बाधा नहीं है? तो शोर, संस्कृति, भाषा, रंग। तो इसमें रंग जो है प्रभावी संचार में बाधा नहीं है, बाकी शोर, संस्कृति, भाषा ये सभी प्रभावी संचार में बाधा उत्पन्न कर सकते हैं। जैसे शोर है, इस कारण हो सकता है प्रभावी संचार न जो कोई बात कह रहा है सुनाई न पड़े। संस्कृति किसी खास, जैसे हिंदू मुस्लिम संबंधी कोई निर्णय लेना है, उसमें आप किसी एक विशेष या हिंदू या मुस्लिम या फिर सिख हैं या सिख ईसाई हैं, तो आप किसी संस्कृति से प्रभावित हैं तो आप निर्णय उससे प्रभावी हो सकता है, प्रभावी हो। भाषा किसी विशेष भाषा से है, तमिलियन हिंदी में अक्सर आप देखते हैं संघर्ष इस तरह का, तो उस किसी विशेष संस्कृति से है प्रभावित तो आप निर्णय निश्चित रूप से आपका प्रभावी होगा। रंग से संबंधित नहीं है ये। निर्णय लेना प्रक्रिया के रूप में होता है, समाधान की, संप्रेषण की, मनोदशा की, समस्या की। तो निर्णय लेना ये समस्या की प्रक्रिया में होता है। जब कोई समस्या होती है उसका समाधान करने के लिए ही निर्णय लिए जाते हैं, तो डी वाला राइट आंसर है। निर्णय लेने में विकल्पों की गुणवत्ता प्रभावित होती है प्रत्यक्षीकरण से या उनके प्रकटीकरण से, तो बी वाला राइट आंसर है। तो ये आपका 2022 तक कंप्लीट हो गया पूरा, इसको देख लीजिएगा, काफ़ी रिपीट भी होंगे, बार-बार देख लीजिएगा इसे। अगर आप लोगों को संप्रेषण कौशल की क्लासेस करनी है तो फाइव हंड्रेड रुपीज़ इसकी फ़ीस है। CSAT के लिए आप लोग ग्रुप में ऐड होने के लिए CSAT पास होना चाहते हैं तो CSAT के लिए संप्रेषण कौशल प्लस आपका स्टैटिस्टिक्स, ठीक है, और हिंदी, और वो सभी प्रश्न जो परीक्षा में आएंगे वो CSAT आप आसानी से पास हो जाएंगे। अगर आपको डर है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं इस नंबर पे व्हाट्सएप करके। बहुत बहुत धन्यवाद।